Drop it.
Hello everyone, कैसे हो आप लोग? बोलो जल्दी से प्लीज, मुझे फटाफट बोलो। चलो कैसे हो आप लोग, रिस्पॉन्स करो एकदम जोरदार। चलो स्टार्ट करते, एक मिनट दो सिर्फ स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है अपन। ओके, आपका आवाज वगैरह आ रहा है क्या अच्छे से बोलो? क्या आपका आवाज वगैरह एकदम अच्छे से आ रहा है? यस और नो? चलो ओके, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों एक्चुअली क्या हुआ, अपने एप्लीकेशन के ऊपर थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है, राइट, अपने जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको, सही है ना। तो आज के दिन अपन यूट्यूब पे ले लेते हैं, फिर अपन कल से वापस एप्लीकेशन के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे, सही है। प्लेटफॉर्म कोई भी हो, अपनी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, यस और नो। प्लेटफॉर्म कोई भी हो, हमारी पढ़ाई बिल्कुल भी रुकनी नहीं चाहिए, सही है। अभी ध्यान देना अच्छे से मैं क्या बोल रहा हूँ, सही है। अभी देखो दोस्तों, अपना जो भी मैराथन बैच है, सही है, तो अपने मैराथन बैच में हमने अकाउंट्स का जो भी आपका not for profit concern नाम का टॉपिक था, है ना, वो हमने क्या किया बोलो, एकदम अच्छे से कंप्लीट किया, यस और नो। और आप मुझे जल्दी से बोलो कि जो भी अपन ने दोस्तों, प्लीज ध्यान देना, आप लोग मुझे जल्दी जल्दी बोलो दोस्तों कि जो भी हमने not for profit concern नाम का टॉपिक पढ़ा, क्या आपको अच्छे से समझा क्या बोलो? क्या आपको हर एक जितने भी मैंने आपको वहां पे क्वेश्चंस लिए, क्या हर एक क्वेश्चन आपको अच्छे से आया क्या? क्या आपको हर एक जो भी डिटेल कॉन्सेप्ट है पूरा हुआ क्या बोलो? क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या कि आपने जो भी not for profit concern नाम का टॉपिक अपने मैराथन बैच में आपने अटेंड किया, राइट, तो उसके बाद आपके 12 मार्क्स श्योर शॉट फिक्स हो जाएंगे। क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या? यस और नो बोलो, है ना। यस, मुझे पता है कि आपको बहुत अच्छे से समझा होगा, ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है, राइट। तो अभी अपन क्या करने वाले दोस्तों, आज का जो भी लेक्चर रहेगा, आज के लेक्चर में अपन आपका अकाउंट्स का चैप्टर नंबर 1 अपन स्टार्ट करेंगे, सही है, जिसका नाम है दोस्तों introduction to partnership and partnership final accounts. क्या नाम है बोले जल्दी से, introduction to partnership and partnership final account, सही है। ये चैप्टर अपन आज के लेक्चर में स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो क्या आप लोग रेडी हो क्या बोले चैप्टर को पढ़ने के लिए? और देखो ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसे आपने एनपीओ के केस में कैसे फर्स्ट 2-3 दिन आपने बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स किया था, है ना, अपन जो भी थ्योरी था, अपन हर एक थ्योरी वाले कॉन्सेप्ट्स हमने नोटबुक में लिख के लिए थे, यस और नो। तो वैसा ही दोस्तों आपको पूरे एनर्जी के साथ यहाँ पे मुझे रिस्पॉन्स देना है, सही है। तो क्या आप लोग मुझे एनर्जी के साथ यहाँ पे रिस्पॉन्स करेंगे कि नहीं करेंगे बोलो? एकदम जोरदार पूरा माहौल बनेंगे कि नहीं? आप बोलो जल्दी से, पूरे माहौल में अपने को पढ़ना है, ठीक है। चलो अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, जैसे not for profit concern, right, ये आपको क्वेश्चन नंबर 6 में 12 मार्क के लिए आने वाला है, राइट। तो वैसे ही दोस्तों जो भी अपना partnership final account है या जो भी आपका ये introduction to partnership and partnership final account है ना, ये भी आपका दोस्तों आपकी जो भी बोर्ड एग्जाम होगी ना, वो बोर्ड एग्जाम में आपको ये भी टॉपिक आपको 12 मार्क के लिए पूछा जाएगा। और इसको पूछा जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन नंबर 7 में। कहां पे पूछा जाएगा बोले दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 7 जो भी रहेगा वो क्वेश्चन नंबर 7 में दोस्तों आपको ये भी 12 मार्क्स के लिए आने वाला है, सही है। तो अगर आपने एनपीओ और ये जो भी टॉपिक ये भी अच्छे से एकदम पूरा कर लिया ना, तो आपके यहाँ पे दोस्तों मिनिमम कितने मार्क्स हो जाएंगे बोलो, 24 मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे, सही है।
अभी अच्छे से ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, एकदम अच्छे से पढ़ेंगे अपन, ठीक है, पूरे जोश के साथ और पूरे एनर्जी के साथ अपन पढ़ेंगे, सही है। अभी ध्यान देना दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, ये जो भी chapter right, introduction to partnership and partnership final accounts, right, ये जो भी चैप्टर है, ये चैप्टर के नाम से आपको क्या लगता है क्या रहेगा बोले ये चैप्टर में? मुझे ना अभी पूरा टू वे कम्युनिकेशन चाहिए, सही है। आज के लेक्चर में आपको पूरा जो भी पार्टनरशिप है ना, या एग्जैक्टली पार्टनरशिप क्या होता है ना, और partnership final accounts के लिए हमको कैसे कैसे एडजस्टमेंट करना है, कौन सी कौन सी चीजें हमको पढ़नी है, हमको पार्टनरशिप का अकाउंटिंग कैसे करना है, पार्टनरशिप का अकाउंटिंग करना क्यों जरूरी है, इसमें भी हमको trading account, profit and loss account, balance sheet क्यों बनाना है, आपको हर एक चीजें आज यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, सही है। और आज के लेक्चर में पूरा जो भी बेसिक है ना दोस्तों, ये चैप्टर का पूरा बेसिक आपको मैं यहाँ पे कवर करके दे दूंगा, सही है। तो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, और पूरा टू वे कम्युनिकेशन मुझे चाहिए, है ना। मैंने अगर आपको कुछ पूछा तो आपसे मुझे 100% मुझे रिस्पॉन्स चाहिए, ठीक है। चलो बहुत अच्छा है, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप मुझे 100% पूरे एनर्जी के साथ रिस्पॉन्स करेंगे, सही है। अभी जल्दी से मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जो भी अपना ये चैप्टर है, क्या नाम है बोले ये चैप्टर का? अपने चैप्टर का नाम है दोस्तों, देखो यहाँ पे आपके स्क्रीन पे दिखता होगा आपको, क्या नाम है बोलो, introduction to partnership and partnership final account, सही है। अच्छा अभी ये नाम सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, अभी प्लीज अच्छे से ध्यान देना, बिल्कुल भी इधर उधर की बातें मुझे नहीं चाहिए, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि ये जो भी आपका चैप्टर का नाम है, राइट, ये चैप्टर के नाम के ऊपर से आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या रहेगा ये चैप्टर में बोलो? ये जो भी अपना नाम है राइट, ये चैप्टर का, ये चैप्टर के नाम के ऊपर से आपको क्या लगता बोलो? हाँ, आपको ये लगता होगा कि बाबा ये जो भी चैप्टर है ना सर, इसमें हमको आप पार्टनरशिप के बारे में कुछ तो भी पढ़ेंगे, राइट, और उसके ना हमको ये फाइनल अकाउंट्स नाम का वर्ड है ना, ये जो भी आप यहाँ पे ना फाइनल अकाउंट, ये हमको कहीं ना कहीं सुना सुना लग रहा है सर 11th standard में, राइट। तो आपको ये दो चीजें समझोगे, क्या समझोगी बोलो? सबसे पहले आपको पार्टनरशिप मतलब क्या, इसका थोड़ा बहुत आपको पता चलता रहेगा, और दूसरा है दोस्तों यहाँ पे आपका फाइनल अकाउंट्स, ये मतलब क्या, इसका आपको थोड़ा बहुत पता रहेगा, सही है। तो आप एकदम सही जा रहे हो, आप एकदम सही जा रहे हो, ठीक है। देखो दोस्तों ये जो भी चैप्टर है ना, ये चैप्टर में हमको कुछ नहीं करना है, हमको जो भी पार्टनरशिप होता है ना, वो पार्टनरशिप के हमको trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सभी चीजें हमको ये चैप्टर में सॉल्व करनी है, सही है। अभी अपन डायरेक्टली ना ये सॉल्विंग के ऊपर नहीं जाएंगे, सही है। सबसे पहले ना दोस्तों मैं आपको कुछ चीजें बोलूंगा, राइट, जैसे कि फॉर एग्जांपल एग्जैक्टली पार्टनरशिप मतलब क्या, क्या जरूरत है पार्टनरशिप का, ऐसे पूरा अपन बेसिक से पूरा आपको लेके जाऊंगा, और फिर अपन क्या करेंगे, धीरे धीरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जाएंगे। ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? यस और नो? अच्छे से समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? अभी देखो दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूँ, तो देखो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, सुनो ना, मैं अभी जो भी मैं आपको पूछ रहा हूं ना, आप लोग मुझे सब लोग रिस्पॉन्स करेंगे, राइट। अभी अच्छे से ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो मेरे यारो नन्हे मुन्ने बच्चों ध्यान दो। देखो दोस्तों आपने 11th standard में, कहां पे बोले जल्दी से, आपने आपका जो भी 11th standard था, आपने 11th standard में मेरे हिसाब से जो भी आपका चैप्टर नंबर 10 था वो कौन सा था रे, तो वो आपने पढ़ा था दोस्तों सोल प्रोपराइटर का। किसका बोले जल्दी से? सोल प्रोपराइटर का आपने यहाँ पे फाइनल अकाउंट्स पढ़ा था। क्या पढ़ा था बोलो आपने? सोल प्रोप्राइटर नाम का जो भी बंदा होता है उसका आपने फाइनल अकाउंट्स का आपने यहाँ पे सॉल्व किया था। यस और नो बोलो, मुझे सब लोग रिस्पॉन्स करेंगे, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि ये जो भी सोल प्रोप्राइटर था, राइट, ये सोल प्रोप्राइटर मतलब क्या था रे? कि ये सोल प्रोप्राइटर मतलब हमारा जो भी बिजनेस है, हमारा जो भी क्या है बोलो बिजनेस है, ये बिजनेस है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल पर्सन रन करने का। कौन रन करने का बोलो? सिंगल पर्सन रन करने का। या यहाँ पे कौन था बोलो? एक सिंगल इंडिविजुअल था। कौन था बोलो यहाँ पे जल्दी से? एक सिंगल इंडिविजुअल था जो बिजनेस को रन करने का, सही है ना। इसके बारे में हमने 11th में स्टडी किया था, राइट। अभी आप बोलेंगे सर ये तो हमको एकदम अच्छे से समझ रहे, कोई दिक्कत नहीं, राइट। लेकिन अभी मैं आपको ये पूछना चाहता हूं दोस्तों, देखो जो भी आपने 11th standard में सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में या आपने सिंगल इंडिविजुअल का जो भी आपने यहाँ पे फाइनल अकाउंट्स बनाया था, राइट, तो आप बोलेंगे सर हाँ ये तो हमने पढ़ा था, ये तो हमको सब पता है। तो फिर आप मुझे बोलो ऐसी क्या जरूरत गिरी बाबा कि हमको है ना सिंगल इंडिविजुअल से काम नहीं हो रहा बिजनेस का। आप मुझे बोलो ना ऐसी क्या चीजें हुई रहेंगी बोलो जिसकी वजह से ना सिंगल पर्सन काम नहीं कर पाएगा, हमको दो या दो से ज्यादा पर्सन लगेंगे एक साथ काम करने में, राइट। तो ये सब चीजें दोस्तों हमको ये चैप्टर में देखना है, सही है। अभी ध्यान देना मैं दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों जो भी 11th standard में आपने सोल प्रोप्राइटर का पढ़ा था ना, तो वहां पे ना दोस्तों सोल प्रोप्राइटर के केस में हमको कुछ ना कुछ लिमिटेशंस आने के, कुछ ना कुछ क्या आने के बोलो, लिमिटेशंस आने के, कुछ ना कुछ वहां पे हमको दिक्कतें आने की। यस और नो, ध्यान दो मैं क्या बोलूं, कुछ ना कुछ वहां पे लिमिटेशंस आने के और कुछ ना कुछ दोस्तों वहां पे हमको दिक्कतें आने की, सही है। अभी आप बोलेंगे सर कौन से कौन से लिमिटेशंस आने के बोला, तो देखो दोस्तों सबसे पहले ना आप मुझे बोलो ना, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो यहाँ पे कनिष्का नाम की एक स्टूडेंट है। कौन है बोलो जल्दी से? कनिष्का नाम की यहाँ पे एक स्टूडेंट है, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ। मान लो दोस्तों जो भी कनिष्का नाम, क्या नाम है उसका, कनिष्का नाम की जो भी स्टूडेंट है ना, मान लो उसका एक है ना एक ग्रोसरी शॉप है, उसका क्या है बोले जल्दी से, एक ग्रोसरी शॉप है, सही है। अभी वो सोच रही है कि मेरा जो भी ग्रोसरी शॉप है ना इसको मुझे बहुत बड़ा करना है, इसको मुझे क्या करना है, बहुत बड़ा करना है। उसको भी लग रहा है कि मेरा जो भी ग्रोसरी शॉप है ना, ये मान लो कि उसकी जो भी सिटी है वहां पे भी, और वो बोल रही है कि मुझे ना पूरे महाराष्ट्र में मेरे दुकान खोलने है, मेरा भी ना बिग बाजार जैसे या डी मार्ट जैसे सब जगह पे मेरी फ्रेंचाइजी हो। ऐसे किसका सपना है बोलो, ये अपना क्या नाम था, कनिष्का का सपना है, सही है। अभी ध्यान दो इसमें क्या होगा। देखो दोस्तों क्या होगा मालूम है क्या, कि जब भी अपन सिंगल इंडिविजुअल या सिंगल पर्सन हम जब भी काम करते दोस्तों, तो वहां पे ना सबसे पहले हमको दिक्कत आती है, वो आती है हमको पैसे की दिक्कत। किसकी दिक्कत आती है बोलो? पैसे की दिक्कत आती है, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी मेरा बिजनेस ये मुझे बड़ा करना होगा या मेरे बिजनेस को मुझे बड़े लेवल पे अगर बढ़ाना होगा, समझ रहे हो ना, बड़े लेवल पे अगर मेरे को मेरा बिजनेस चलाना होगा, तो वो केस में दोस्तों मुझे जो भी पैसा लगेगा, मुझे जो भी फाइनेंस लगेगा, वो थोड़ा लगेगा कि ज्यादा लगेगा बोलो, है ना। मेरा जो भी बिजनेस है अभी छोटू सा बिजनेस है, अभी ये छोटू से बिजनेस को मुझे बहुत बड़ा करना है, राइट। तो वो केस में आप मुझे बोलो दोस्तों कि मेरे को जो भी पैसा लगेगा वो थोड़ा सा लगेगा क्या बहुत ज्यादा लगेगा बोलो, मुझे सब लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। कैसे लगेगा बोलो जल्दी से। यस, ये ना दोस्तों बहुत ज्यादा पैसा लगेगा, सही है। तो इसका मतलब दोस्तों जो भी सोल प्रोप्राइटरशिप था ना, वहां पे हमको ना दोस्तों लिमिटेड फाइनेंस होने का, लिमिटेड कैपिटल होने का, सही है। तो पहला प्रॉब्लम क्या था बोलो सोल प्रोप्राइटर का? सबसे पहले तो दोस्तों वहां पे जो भी कैपिटल हमको लगने का वो लिमिटेड कैपिटल लगने का। कैसे लगने का बोलो? Limited capital. ये क्या था बोलो, वहां पे कंस्ट्रेंट था, है ना, वहां की एक कमियां थी सोल प्रोप्राइटरशिप की, राइट। क्योंकि हर एक सिंगल बंदा है बहुत सारा पैसा लगा सकता है क्या बोलो बिजनेस में? नहीं लगा सकता है, सही है। तो सबसे पहले एक कमी थी, ठीक है। अभी दूसरी कमियां क्या है देखो, अभी दूसरी कमी देखो। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि हर एक जो भी इंडिविजुअल होता है, राइट, या हर एक जो भी पर्सन होगा, क्या वो पर्सन में या दुनिया में जितनी भी क्वालिटीज है, दुनिया में जितनी भी क्वालिटीज है, क्या सभी क्वालिटीज एक पर्सन में हो सकती क्या बोलो? जितनी भी दुनिया में क्वालिटी, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो मैं सारंग गुजराती, राइट, मान लो कि मुझे आपको अकाउंट्स पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है, मैं पढ़ाता भी हूँ, सही है। लेकिन ना मान लो मुझे क्या करना है कि अपनी जो भी एकेडमी है ना उसका मान लो मुझे वेबसाइट क्रिएट करना है, उसका मुझे क्या करना है बोलो, एक वेबसाइट क्रिएट करना है, राइट। या मान लो कि मुझे क्या करना है, अपना एक ऐसा एप्लीकेशन बनाना है जो है ना ऑल ओवर वर्ल्ड चले, ठीक है। तो क्या ये हर एक चीज मैं अकेला कर सकता हूं क्या बोलो? नहीं कर सकता, सही है। तो जो भी इंडिविजुअल होता है दोस्तों, वो इंडिविजुअल में क्या होता है बोलो, लिमिटेड मैनेजरियल स्किल होती है। क्या होती है बोलो? लिमिटेड स्किल्स होते हैं। लिमिटेड क्या होते हैं बोलो? स्किल्स होते हैं, राइट। तो ये स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए अपन क्या करेंगे, दूसरे लोगों को हमारे बिजनेस में ले लेंगे। कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं क्या मैं क्या बोल रहा हूं? तो ऐसे ही ना दोस्तों वहां पे बहुत सारी कमियां थी, किसमें बोलो? सोल प्रोप्राइटरशिप में। और ये कमियां को दोस्तों ओवरकम करने के लिए, कमियां क्या बोले थे दोस्तों, ओवरकम करने के लिए, ये कमियां से हमको ऊपर आने के लिए, कुछ बड़ा करने के लिए एक नया कॉन्सेप्ट आया, और वो कॉन्सेप्ट का नाम है दोस्तों आपका पार्टनरशिप। कौन सा कॉन्सेप्ट है बोलो आपका? पार्टनरशिप नाम का एक कॉन्सेप्ट आया। कॉन्सेप्ट समझा कि नहीं समझा बोलो? एकदम अच्छे समझ रहे आपको, एकदम अच्छे समझ रहे, कोई दिक्कत है यहाँ तक? यहाँ तक पूरा क्लियर है बोलो? यस। हमने क्या पढ़ा अभी तक कि 11th standard में हमने सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में कुछ पढ़ा था और उसमें कुछ कमियां थी, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमको पैसे की कमियां गिरने की, हमारे में पूरे उतने स्किल नहीं थे, तो ये कमियां को ओवरकम करने के लिए हमारा पार्टनरशिप आया, सही है। यहां तक तो एकदम अच्छे से समझ गया रहेगा आपको, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, देखो दोस्तों, लेकिन आप मुझे अभी पूछेंगे सर हमको पार्टनरशिप आया ये तो समझा, राइट, लेकिन आप मुझे प्लीज ये बोल सकते हो क्या सर कि पार्टनरशिप मतलब क्या? आप मुझे क्या बोलेंगे बोलो? आप मुझे बोलेंगे सर आप हमको क्या प्लीज ये बोल सकते हो क्या कि what do you mean by partnership, right. अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, देखो दोस्तों, जब भी ना हमारे बिजनेस में दो, कितने बोलो, दो मतलब टू और मोर देन टू पर्सन, और कितने बोलो, मोर देन टू पर्सन, minimum कितने बोलो, दो लोग या दो से ज्यादा लोग जब एक साथ आके बिजनेस करते हैं ना, वो कॉन्सेप्ट को अपन बोलते हैं दोस्तों पार्टनरशिप। वो कॉन्सेप्ट को अपन क्या बोलते हैं बोलो, पार्टनरशिप बोलते हैं। ध्यान में आ रहे? तो पार्टनरशिप, अभी सुनो, साथ साथ में आपको लिखना भी है, साथ साथ में आपको नोट्स भी क्रिएट करना है, सही है। अभी ध्यान देना, तो आपके क्या करो, आपके नोट्स में पहले हेडिंग डालो, वहां पे हेडिंग डालो जल्दी से, क्या डालेंगे बोलो, what is partnership. क्या हेडिंग डालेंगे बोलो दोस्तों, what is partnership, सही है। तो मैं आपको लिख के भी दे रहा हूं, आपके नोट्स भी यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे, समझ रहे हो ना। अभी ध्यान देना दोस्तों, पार्टनरशिप मतलब क्या, तो ध्यान देना, पार्टनरशिप मतलब क्या होता है, partnership is an organisation. Partnership मतलब क्या होता है बोले, एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, एक बिजनेस होता है, सही है। जहां पे क्या होगा, ध्यान देना, वेयर क्या होगा, ध्यान देना, there is an association. वहां पे क्या होगा बोले, एक एसोसिएशन होगा। एसोसिएशन मतलब क्या रे, दो से ज्यादा लोग है ना, दो या दो से ज्यादा लोग होंगे ना, एक साथ आके काम करेंगे, उसको अपन क्या बोलते हैं बोलो, एसोसिएशन बोलते हैं, सही है। तो पार्टनरशिप क्या है बोले, एक ऑर्गेनाइजेशन है। पार्टनरशिप क्या है बोले, एक ऑर्गेनाइजेशन है, जहां पे क्या होगा, वेयर क्या होगा बोले जल्दी से, वहां पे होगा वेयर एसोसिएशन, वेयर क्या होगा लिखो आप जल्दी से, where two or more than two person, two और कितने बोलो, मोर देन टू पर्सन, क्या होगा बोले जल्दी से, ये सब लोग साथ में आएंगे, राइट। मतलब क्या बोलो, कमिंग टुगेदर, क्या होगा बोलो, कमिंग टुगेदर, है ना। अभी आप मुझे एक बात बोलो, अभी आप मुझे एक बात बोलेंगे सब लोग, सही है, ये जो भी दो या दो से ज्यादा लोग दोस्तों एक साथ आएंगे, राइट, तो वो क्यों आएंगे रे, जब भी दो या दो से ज्यादा लोग एक साथ आ तो रहे, राइट, तो ये क्यों आएंगे बोलो, तो वहां पे लिखो दोस्तों, coming together to carry a business. To क्या बोले जल्दी से, कैरी अ बिजनेस, सही ना। मतलब क्या कि जब भी कोई भी बंदे को अगर बिजनेस करना होगा तो दो या दो से ज्यादा एक साथ आएंगे और वो बिजनेस करेंगे, समझा क्या। टू क्या बोलो, कैरी अ बिजनेस। अभी क्यों बोलो, अच्छा आप मुझे एक बात बोलो, जो भी लोग बिजनेस करते, जो भी लोग क्या करते बोलो, बिजनेस करते, उनका मोटिव क्या रहता है बिजनेस करने का, क्या मोटिव रहेगा बोलो, तो वहां पे लिखो जल्दी दोस्तों, विथ अ व्यू टू, वहां पे लिखो with a view to share profits and losses. Share what, share profits and losses, सही, share what, profits and losses, समझा क्या। मतलब इतना याद रखना दोस्तों, अगर आपको किसी ने पूछा what is partnership, तो पार्टनरशिप मतलब इतना लिख देना बस। पार्टनरशिप मतलब क्या, partnership is the organisation, there is an organisation, क्या होगा बोले से, जहां पे क्या होगा, दो या दो से ज्यादा लोग एक साथ आएंगे और बिजनेस करेंगे, और क्यों करते बोलो, फॉर अर्निंग प्रॉफिट्स और लॉसेस, जो भी रहेगा, फॉर अर्निंग what, profits और लॉसेस। समझा कि नहीं समझा बोलो, for sharing profits and losses, समझा कि नहीं समझा बोलो, इतना समझा अच्छे से, यस और नो बोलो जल्दी से, ठीक है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, आप सब लोग लिखना है, मैं वापस बोल रहा हूं, आप सब लोगों को ये लिखना है, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, जो भी आपका पार्टनरशिप होता है ना, तो ये पार्टनरशिप है ना एक एक्ट के अंदर गवर्न होता है। क्या बोला मैंने, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, बहुत अच्छे से ध्यान देना, ठीक है। जो भी अपना दोस्तों पार्टनरशिप होता है ना, पार्टनरशिप, ये पार्टनरशिप के ऊपर कंट्रोल करने के लिए, पार्टनरशिप के ऊपर कंट्रोल करने के लिए हमारे इंडिया में एक लॉ है, हमारे इंडिया में एक कानून है, सही है। और वो कानून का नाम है दोस्तों इंडियन पार्टनरशिप एक्ट। क्या नाम है बोले जैसे, Indian partnership act, Indian partnership act. और इसका सेक्शन, इसका ये जो भी है ना, जिस साल में कानून बना वो है दोस्तों 1932, राइट। इसका मतलब दोस्तों अगर कोई भी पर्सन को हमारे इंडिया में अगर पार्टनरशिप का बिजनेस करना होगा तो वो पर्सन को इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में जो भी नियम दिए हैं वो हर एक नियम को, हर एक रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, समझा। तो ये जो भी आपका एक्ट है ना दोस्तों, कौन सा बोलो, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, राइट। ये एक्ट में दोस्तों पार्टनरशिप का डेफिनेशन दिया है, समझ रहे हो ना। जो भी पार्टनरशिप का मेन डेफिनेशन है ना वो आपको दिया है दोस्तों इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में, सही है। और हमेशा रखना दोस्तों, जो भी एक्ट होता है ना एक्ट, वो एक्ट में ना अलग अलग सेक्शंस होते हैं। एक्ट में क्या होते हैं बोले जल्दी से, अलग अलग सेक्शन होते हैं, सही है। और ये जो भी इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है ना दोस्तों, इसके सेक्शन 4, कौन सा सेक्शन बोलो, section 4 of the Indian partnership act 1932 में हमारे पार्टनरशिप का हमको डेफिनेशन दिया है, सही है। और वो डेफिनेशन आप सिर्फ लिख लेना, ठीक है। देखो मैं वापस बोल रहा हूं, थोड़ा टाइम लगेगा आपको, सही है। आपको अगर आप अच्छे से देखेंगे ना लेक्चर, तो आज का लेक्चर के बाद आपको एक भी चीज ऐसा नहीं होगा कि आपको नहीं समझेगा, ठीक है। आपको हर एक कॉन्सेप्ट थरोली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और आज के लेक्चर में जो भी आपका अकाउंट्स का है ना, कौन सा बोलो, introduction to partnership and partnership final accounts, ये टॉपिक की जितनी भी आपकी उसमें अंदर की जो छोटी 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 इंपॉर्टेंट चीजें ना, आपकी हर एक चीजें मैं आज कवर कर दूंगा, सही है। और जो भी आपका वहां पे थियरी है आप पूरा कवर हो जाएगा, कल से डायरेक्टली प्रॉब्लम हो जाएंगे, सही है। तो अच्छे से लेक्चर देखना, आपको बहुत मजा आएगा, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। तो देखो दोस्तों, जो भी अपना पार्टनरशिप है ना, पार्टनरशिप का एक्ट कौन सा है बोलो, तो एक्ट है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, और उसके सेक्शन नंबर 4 में हमको पार्टनरशिप की एक डेफिनेशन दी है, सही है। और डेफिनेशन क्या है तो लिख लो दोस्तों जल्दी से, वहां पे लिखो it is the relation, क्या है बोले जल्दी से यहाँ पे, it is the relation, किसके बीच में रिलेशन बोलो, between persons, it is the relation between persons, between what, persons who have, क्या बोले जल्दी से, who have agreed to share, who have what, agreed to share the profits of a business. What बोले जल्दी से, agree to share the profits of a business, the what, profits of a business, सही है ना। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, प्रॉफिट्स ऑफ अ बिजनेस। अभी ये इसको आप मुझे एक बात बोलो, सही है। देखो दोस्तों, पार्टनरशिप में ना सिर्फ मिनिमम कितने लोग रहेंगे बोलो, दो लोग रहेंगे या दो से ज्यादा लोग रहेंगे, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो, अगर मेरा एक पार्टनरशिप है फॉर एग्जांपल, उसका नाम है मान लो दोस्तों टिंगुलाला एंड लिमिटेड, उसका क्या नाम बोले जल्दी से, टिंगुलाला एंड लिमिटेड नाम है, सही, टिंगुलाला एंड लिमिटेड उसका नाम है, सही है। अभी मान लो ये अपना पार्टनरशिप है और अपने पार्टनरशिप में ना दोस्तों यहाँ पे 10 लोग है। कितने पार्टनर है बोलो मेरे, 10 पार्टनर है, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि अगर मेरे पार्टनरशिप में अगर 10 पार्टनर होंगे तो 10 के 10 लोग मिला के बिजनेस करेंगे या कोई 2-3 लोग बिजनेस करेंगे? बोलो, बोलो ना जल्दी से मुझे कि मेरा जो भी यहाँ पे पार्टनर, दोस्तों ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, प्लीज ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं आपको ये बोल रहा हूँ दोस्तों, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ दोस्तों, मैं आपको ये बोल रहा हूं कि जो भी मेरा पार्टनरशिप है दोस्तों, मेरे पार्टनरशिप में 10 पार्टनर है, सही है। और आप मुझे बोलो अगर मेरे पार्टनरशिप में अगर 10 लोग मिला के काम कर रहे हैं, मतलब मेरा बिजनेस ये 10 लोग चलाएंगे या कोई सिलेक्टेड लोग चलाएंगे? बोलो प्लीज मुझे रिस्पॉन्स करो। यस, सब लोग चलेंगे, सही है। तो इसलिए यहाँ पे डेफिनेशन में आपको लिखना है दोस्तों, क्या लिखेंगे बोलो, कैरिड ऑन बाय ऑल। क्या लिखेंगे बोलो, कैरिड ऑन बाय ऑल और एनी ऑफ देम, और क्या बोले जल्दी से, any one of them, any one of them acting for all. क्या बोले जल्दी से, acting for all, acting for all. इसका मतलब इतना ही होता है दोस्तों कि हमारा जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है ना, उसमें कितने भी पार्टनर रहने दो, ये जो भी बिजनेस है ये सब पार्टनर मिला के चलेंगे या उसमें से कुछ लोग सबके बिहाफ पे चलेंगे। कॉन्सेप्ट समझा क्या? बस इसका ही मतलब पार्टनरशिप होता है, सही है। और ये पार्टनरशिप का डेफिनेशन कहां पे लिखा है बोलो, तो इसका डेफिनेशन है section 4 of the Indian partnership act 1932 में। समझा कि नहीं समझा बोलो, समझा कि नहीं समझा बोलो जल्दी से, समझा कि नहीं मुझे जल्दी जल्दी बोलो, सही है, फटाफट फटाफट बोलो, ठीक है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, आपको है ना बहुत अच्छे से समझेगा अभी मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना सिर्फ, ठीक है, एकदम अच्छे से ध्यान देना, पूरे कॉन्सेंट्रेशन से आप ध्यान देना, ठीक है। देखो दोस्तों आप मुझे एक बात बोलेंगे, सही है, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, आप लोग मुझे एक बात बोलो दोस्तों अभी कि ना, आप मुझे एक बात बोलो, फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं सारंग सर, मैं कौन हूं बोलो, यहाँ पे मैं लिखता हूं दोस्तों मैं कौन हूं, सारंग सर हूं, राइट। और मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, मेरा एक फ्रेंड है, सी मेरा एक कौन है, फ्रेंड है, जिसका नाम है दोस्तों अजिंक्य, जिसका क्या नाम है बोलो जल्दी से, अजिंक्य नाम है, सही है। अभी आपको पता है राइट, हमने मार्च में यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था, वहां से अपनी जो भी कहानी है वो शुरू हुई थी, सही है। अभी मैंने सोचा कि यार है ना, अभी अपना जो भी एकेडमी है ना वो बड़ा होते जा रहा है, है ना, अपने जो भी स्टूडेंट्स है उनको बहुत मजा आती है अपने लेक्चर्स देखने में, राइट। तो मैंने सोचा दोस्तों कि क्यों ना मैं अकेले भी जो भी एकेडमी चलाने से मैं, मेरा एक फ्रेंड है जिसका नाम है अजिंक्य, मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ये अजिंक्य को भी मेरे बिजनेस में एज अ पार्टनर करके ले लूं। पार्टनर मतलब समझता ना, पार्टनर मतलब कुछ नहीं, जो भी अपना बिजनेस होता है दोस्तों, हमारे बिजनेस में और एक ओनर को लेके आना, उसको अपन पार्टनर बोलते हैं, सही है। तो मैंने सोचा दोस्तों कि क्यों ना मैं अजिंक्य को मेरे बिजनेस में लेके आऊं, जिसके कारण क्या होगा बोलो, यस थोड़े बहुत पैसे वो भी लाएगा और मेरे को क्या करेगा बोलो, हेल्प करेगा। सी ऐसे मैंने सोचा, ठीक है।
अभी ना थोड़े दिन हो गए दोस्तों, और क्या हुआ, स्टूडेंट्स बढ़ने लगे, सही है। तो ये जो भी अजिंक्य नाम का मेरा फ्रेंड है ना दोस्तों, इसका जो भी दिल है ना, इसका जो भी क्या है बोलो दिल है ना, ये दिल है ना बहुत करप्टेड दिल है, सही है, एकदम नालायक इंसान है, सही। कैसा है बोलो, एकदम नालायक इंसान। उसके दिल में बहुत बड़ी खोट थी, ठीक है। और उसने मुझे बहुत तंग करना चालू किया, ठीक है। वो मुझे ना ऐसे ब्लैकमेल करने लगा, ठीक है। वो मुझे बोलने लगा नहीं अगर मैं निकल जाऊंगा दिखते रहे इतना लॉस होगा, राइट। वो मुझे बोला, मुझे क्या बोला था कि मैं आपके इसमें ना एसपी पढ़ाऊंगा और बाद में 2 लेक्चर होने के बाद बोलता अभी कल से मैं आऊंगा, ठीक है। मुझे ब्लैकमेल करने लगा, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, जब भी हमारे बिजनेस में एक से ज्यादा लोग है ना, हमारे साथ जब भी 2 लोग, 4 लोग, 8 लोग जब भी होते दोस्तों, तो हमारे बिजनेस में कुछ ना कुछ फ्यूचर में झगड़े होने के चांसेस है क्या नहीं बोलो? कुछ ना कुछ फ्यूचर में हमारे बीच में झगड़े हो सकते हैं कि नहीं बोलो, क्लैशेस हो सकते हैं नहीं बोलो, 100% हो जाएंगे, सही है। तो देखो दोस्तों, तो ये झगड़े ना हो, ये क्लैशेस ना हो, इसके लिए मैंने अजिंक्य को जब भी मेरे बिजनेस में लिया तब मैंने क्या करना चाहिए था रे, मैंने जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो डिसाइड करके रखनी चाहिए, राइट। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल तू यहाँ पे आएगा तो तुझे मैं 50% दूंगा, 40, ऐसे कुछ ना कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस क्या करनी चाहिए बोलो, मैंने डिसाइड करनी चाहिए थी, राइट। तो हमेशा रखना दोस्तों, जब भी अपना पार्टनरशिप का बिजनेस होता है, जब भी अपना क्या होता है बोलो, पार्टनरशिप का बिजनेस होता है दोस्तों, तो ये पार्टनरशिप के बिजनेस में जो भी पार्टनर होते हैं ना, वो पार्टनर के बीच में कुछ ना कुछ क्या होना चाहिए बोलो, एग्रीमेंट होना चाहिए। कुछ ना कुछ क्या होना चाहिए बोलो जल्दी से, एग्रीमेंट होना चाहिए दोस्तों। क्या होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए। कुछ ना कुछ वहां पे हमारे टर्म्स एंड कंडीशंस होने चाहिए, सही है। और ये जो भी एग्रीमेंट होता है ना दोस्तों, ये एग्रीमेंट पार्टनरशिप के बीच में दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं बोले दोस्तों, दो टाइप के होते हैं। सबसे उसमें पहला होता है दोस्तों, उसको हम बोलते हैं ओरल एग्रीमेंट। क्या होता है बोलो, ओरल एग्रीमेंट। मतलब क्या, जुबानी, अपना जो जुबान देना बोलते हैं ना अपन, सामने वाले को मैंने जुबान दे दी है ना, मतलब हमने बातचीत में सिर्फ क्या कर दिया बोलो, टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड कर दिया, राइट। और दूसरा होता है दोस्तों रिटर्न एग्रीमेंट। दूसरा कौन सा होता है बोलो, रिटर्न एग्रीमेंट होता है। दूसरा कौन सा होता है बोलो, रिटर्न एग्रीमेंट होता है, सही है। अबे आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, आप मुझे एक बात बोलो, है ना, जब भी अपन कोई भी बड़ी चीज लाइफ में करते हैं, सही है, तो वो केस में हमने सिर्फ ओरली डिसाइड करना चाहिए क्या हमने वो चीजों को लिख के डिसाइड करना चाहिए? आप मुझे बोलो ना, जब भी मैं कोई भी बड़े लेवल पर काम करूंगा, जब भी मैं कोई भी बड़ा बिजनेस करूंगा, तो वो टाइम पे दोस्तों मैं सामने वाले से जो भी एग्रीमेंट करूंगा वो बस बातचीत से करूंगा या लिख के करूंगा बोलो? 100% मैंने लिख के करना चाहिए, सही है। तो अपने पार्टनरशिप जो भी ना, तो अपना जो भी पार्टनरशिप का कौन सा एक्ट है बोलो, पार्टनरशिप को कौन सा कानून ये उसके ऊपर कंट्रोल रखता है बोलो, तो पार्टनरशिप के ऊपर तो मैंने आपको बोला कौन सा था बोलो, यस हमारा था दोस्तों इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, राइट। तो ये कानून है ना दोस्तों, ये कानून बोलता कि कोई जरूरत नहीं है, अगर आपको चाहिए तो आप आपका जो भी पार्टनरशिप का एग्रीमेंट है ना उसको रजिस्टर करो। वो क्या बोलता, पार्टनरशिप में के बीच में जो भी एग्रीमेंट है आपको चाहिए तो आप उसको रजिस्टर करो, आप ओरली भी डिसाइड करो तो भी हमको कोई दिक्कत नहीं है, सही है। तो हमेशा याद रखना दोस्तों कि जो भी अपना पार्टनरशिप होता है ना, तो पार्टनरशिप के अंदर मेरा और सामने वाले पर्सन का, मतलब पार्टनर्स के बीच में दोस्तों एग्रीमेंट होता है और वो एग्रीमेंट एक तो ओरल हो सकता है या रिटर्न हो सकता है, सही है। लेकिन ना दोस्तों ओरल एग्रीमेंट में ना फ्यूचर में कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशंस आने के चांसेस रहते हैं, राइट। फॉर एग्जांपल मान लो, देखो ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, देखो मेरा कौन था बोलो पार्टनर, अपना पार्टनर कौन है बोलो, अजिंक्य नाम का मेरा फ्रेंड है, सही है। अभी क्या हुआ, जब भी अजिंक्य अपने बिजनेस में आया ना, अपने एकेडमी में आया, तो अजिंक्य मुझे क्या बोला कि सारंग कोई दिक्कत नहीं है, तू कुछ भी कर, तू तेरे को जो करना है वो कर, मुझे सिर्फ है ना जितने भी फीस आएगी उसमें से मुझे 20% दे देना। ऐसे किसने बोला? अजिंक्य ने मुझे बोला, मैंने भी उसको हाँ बोल दिया, चले कोई बात नहीं, ठीक है। कल जाके बोल रहा है कि नहीं नहीं मैंने मेरे को 20% दे ऐसे नहीं बोला था, तेरे को 20% रख ऐसे बोला था, सही है। और इसके ऊपर से अजिंक्य मेरे साथ झगड़े करने लगा, सही है। अभी आप मुझे बोलो ना कि जब भी मैंने अजिंक्य के साथ ये ओरली डिसाइड किया था, ये सिर्फ मैंने बातचीत में डिसाइड किया था, क्या फ्यूचर में जाके मेरे पास कोई प्रूफ रहेगा क्या बोलो? अगर कल जाके अगर मेरा पार्टनर मेरे साथ अगर कोई झगड़े करने लगा, राइट, तो क्या वो केस में फ्यूचर में मेरे पास कुछ प्रूफ रहेगा क्या बोलो? नहीं रहेगा, सही है। तो इसका मतलब दोस्तों जब भी ओरल एग्रीमेंट होगा तो ओरल एग्रीमेंट के लिए पार्टनरशिप एक्ट में कोई भी दिक्कत है क्या बोलो? नहीं है। लेकिन फ्यूचर में अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, फ्यूचर में अगर कोई पार्टनर के बीच में अगर झगड़े होते हैं, तो वो टाइम पे दोस्तों हमको वहां पे प्रॉब्लम आने के चांसेस है, और ये प्रॉब्लम ना आए इसलिए दोस्तों जनरली बड़े पार्टनरशिप में जो भी एग्रीमेंट होता है उसको रिटर्न एग्रीमेंट बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं बोलो? रिटर्न एग्रीमेंट बोलते हैं, सही है। और हमेशा रखना दोस्तों, रिटर्न एग्रीमेंट जब भी पार्टनर्स के बीच में होता है तो वही रिटर्न एग्रीमेंट को हम अपने सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज में बोलते हैं partnership deed. क्या बोलते हैं बोलो? partnership deed बोलते हैं, सही ना। तो अगर दोस्तों आपको एमसीक्यू में अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा written agreement between the partners is called as, आपको क्वेश्चन में पूछ सकते हो बोर्ड में, राइट। क्या पूछेंगे बोलो? The written agreement between the partner is called as, तो उसको क्या बोलते हैं बोलो अपन? उसको हम बोलेंगे दोस्तों प्यार से partnership deed. क्या बोलते हैं बोलो? partnership deed बोलते हैं, सही है। तो आप मुझे एक बात बोलो, जब भी आप फ्यूचर में कोई भी बड़ा बिजनेस करेंगे तो वो टाइम पे आप पर्सनली आप ओरल एग्रीमेंट करना पसंद करेंगे या रिटर्न एग्रीमेंट करना पसंद करेंगे? मुझे जल्दी जल्दी बोलो। जब भी आप फ्यूचर में कभी ना कभी तो लाइफ में बड़ा करना है ना, है ना, जीवन में कुछ हम क्या बोलते हैं गुजराती में उसको, लाइफ में कुछ घणुं मोटू करू छे ना, ऐसा कुछ बोलते, राइट। तो मैं आपको ये बोल रहा हूं दोस्तों कि जब भी आप फ्यूचर में जाके कुछ बड़ा करेंगे दोस्तों तो वहां पे आप क्या करना, रिटर्न एग्रीमेंट कर लेना, सही है। और वही रिटर्न एग्रीमेंट को दोस्तों अपन बोलते हैं partnership deed. क्या बोलते हैं बोले इसे? partnership deed बोलते हैं, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, मैं आपको क्या करता हूं दोस्तों, ये जो भी partnership deed है ना, ये कैसे रहता है बाबा, इसका मैं आपको एक फॉर्मेट बता देता हूं, राइट। तो देखो ऐसे कुछ तरीके से दोस्तों आपका partnership deed रहता है, ऐसे कुछ तरीके से आपका क्या होता है बोलो, partnership deed होता है, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। अभी आप बोलेंगे सर हमको ये तो समझ गया कि हर एक पार्टनर के बीच में कुछ ना कुछ एग्रीमेंट रहेगा, राइट, और अगर वो रिटर्न में रहेगा तो उसको partnership deed बोलेंगे, सही है।
अभी आप लोग मुझे पूछेंगे दोस्तों कि सर फिर क्या आप हमको ये बोल सकते हो क्या कि जो भी हम partnership deed तो बना लेंगे, लेकिन वो पार्टनरशिप एग्रीमेंट में या partnership deed में हमको कौन सी कौन सी चीजें लिखनी चाहिए, यस और नो। तो ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं दोस्तों, तो जब भी ना हम partnership deed बनाएंगे या जब भी हम पार्टनरशिप एग्रीमेंट बनाएंगे दोस्तों, तो सबसे पहले उसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा, और वो है दोस्तों आपका जो भी बिजनेस है उसका नाम और उसका एड्रेस। क्या रहेगा बोलो partnership deed में? सबसे पहला चीज रहेगा दोस्तों आपके बिजनेस का नाम और आपके बिजनेस का एड्रेस, सही है। उसके बाद दोस्तों ध्यान देना, एकदम अच्छे से सुनना, ठीक है, आपको हर एक चीजें क्लास में कवर हो जाएगी, ठीक है, मैं वादा करता हूं आपको घर पे पढ़ने की कोई जरूरत नहीं करेगी, ठीक है। अभी ध्यान देना, देखो दोस्तों आपने बिजनेस का क्या नाम था रे? यस, आपने बिजनेस का नाम था टिंगूलाल एंड लिमिटेड, सही है। तो जब भी मैं पार्टनरशिप बनाऊंगा अजिंक्य के साथ, तो वहां पे मैं क्या लिखूंगा, टिंगूलाल एंड लिमिटेड, सही है। और उसका एड्रेस कहां पे, तो बोलो अहमदनगर फॉर एग्जांपल, सही है। उसके आगे क्या बोल रहा है वो, उसके आगे बोल रहा है हमको है ना वो partnership deed में जो भी पार्टनर का नाम है, जो भी पार्टनर के एड्रेस है, वो सब चीजें हमको यहाँ पे डालना पड़ेगा, सही है। अभी ध्यान देना, आप मुझे एक बात बोलो लॉजिकली, एकदम सोच समझ के आप मुझे बोले, एकदम सोच समझ के बोलना, ठीक है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी मैं अजिंक्य नाम के मेरे फ्रेंड को एज अ पार्टनर करके मेरे बिजनेस में लेके आऊंगा, मेरे बिजनेस को अपॉइंट करूंगा, तो आप मुझे बोलो क्या मैं उसको थोड़ा बहुत पैसा लाने के लिए बोलूंगा कि नहीं बोलूंगा? बोलो, आप मुझे बोलो ना। जब भी अजिंक्य नाम का फ्रेंड अगर मेरे बिजनेस में एज अ पार्टनर करके आएगा <laughs> तो वो केस में मैंने उसको थोड़ा बहुत तो भी पैसा मेरे बिजनेस में लाने के लिए बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए? बोलो, बोलना चाहिए, सही है। तो हमेशा रखना दोस्तों, हमारा जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है वो पार्टनरशिप के बिजनेस में अगर कोई भी पर्सन अगर थोड़ा बहुत पैसा लाता है तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों कैपिटल। क्या बोलते हैं बोलो? कैपिटल बोलते हैं, सही है। और ये जो भी मेरा partnership deed है ना दोस्तों, ये partnership deed में हमारे पार्टनर्स ने कितना कितना कैपिटल आया, ये हर एक चीज है दोस्तों मुझे मेरे partnership deed में लिखना पड़ता है। समझा कि नहीं समझा बोलो? ये हर एक चीज है दोस्तों मुझे मेरे partnership deed में लिखना पड़ता है, सही है। तो आप मुझे बोलो अभी तक तीन चीजें कौन सी देखी रहे? सबसे पहला फटाफट याद होना चाहिए, क्या बोलो? Name and address of the firm. दूसरा क्या बोला मैंने? Name and address of the partner. और तीसरा मैंने बोला दोस्तों, आपको जोर से बोलो, yes, capital contributed by the partner, सही है। अभी चौथा ध्यान देना, अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अभी आप मुझे एक बात बोलो, सही है, जो भी अजिंक्य नाम का मेरा पार्टनर अपने बिजनेस में आया, सही है, तो आप मुझे बोलो ना, वो जो भी पार्टनर है उसको भी तो अपने बिजनेस के कुछ राइट्स लेने, कुछ ना कुछ उसको डिसीजन लेने का अधिकार रहेगा कि नहीं रहेगा बोलो? आप मुझे बोलो ना कि जो भी नया अजिंक्य नाम का पार्टनर अपने बिजनेस में आया उसको भी तो मैंने कुछ ना कुछ अधिकार देने चाहिए कि नहीं बोलो? कि बाबा हाँ बाबा तू भी ये डिसीजन ले, है ना, या तेरी भी ये जिम्मेदारी रहेगी, तेरी भी अगर कल जाके अगर तूने कुछ गलत काम किया तो तेरी भी ये लायबिलिटी रहेगी। क्या हर एक इसमें दोस्तों अजिंक्य को शेयर देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा बोलो? कुछ ना कुछ तो, जैसे अजिंक्य नाम का फ्रेंड मेरे बिजनेस में है तो उसकी भी तो कुछ ना कुछ जिम्मेदारी बनेगी क्या नहीं बनेगी बोलो? उसका भी तो कुछ ना कुछ काम बनेगा कि नहीं बनेगा बोलो? यस, है ना। तो हमेशा रखना दोस्तों, हमारा जो भी पार्टनर है ना, हमारे पार्टनर के जो भी राइट है, जो भी उसको अधिकार है, जो भी उसके ड्यूटीज है, जो भी उसके काम है, ये हर एक चीजों का मुझे हमारे पार्टनरशिप में लिख के रखना पड़ेगा, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं। आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, आप मुझे एक बात बोलो, जब भी मैं कोई भी पार्टनर को मेरे बिजनेस में लेके आऊंगा, ठीक है, जब भी मैं कोई भी पर्सन को मेरे बिजनेस में एज अ पार्टनर करके लेके आऊंगा, सही है, आप मुझे एक बात बोलो, उसको मुझे कुछ ना कुछ शेयर देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? ऑब्वियसली देना पड़ेगा। तो जितना शेयर मुझे वो पार्टनर को देना है, क्या वो शेयर मैं पहले से डिसाइड करके रखूं कि नहीं रखूं बोलो? ऑब्वियसली रखना पड़ेगा। तो हमेशा रखना दोस्तों, हमारा जो भी पार्टनरशिप है ना, वो पार्टनरशिप में जो भी प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट को शेयर करने का कुछ ना कुछ एक रेशो हम डिसाइड करके रखेंगे। क्या बोला मैंने? हमारा पार्टनरशिप में जो भी प्रॉफिट होगा वो प्रॉफिट को शेयर करने के लिए हम क्या करेंगे बोलो? एक रेशो डिसाइड करके लेंगे। वो रेशो को अपन बोलते हैं दोस्तों प्रॉफिट शेयरिंग रेशो। क्या बोलते हैं बोलो? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो बोलती है, सही है। तो हमेशा रखना, जब भी अपन किसी भी पर्सन के साथ पार्टनरशिप बिजनेस में जाते हैं ना, तो वो टाइम पे दोस्तों मुझे एक रेशो डिसाइड करना पड़ता है और उसको हम बोलते हैं प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, सही है। मतलब हम हमारा फ्यूचर में जो भी प्रॉफिट होगा ना, वो प्रॉफिट को हम कौन से रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। तो वो भी हमको कहां पे लिखना पड़ता है बोलो? वो भी हमको लिखना पड़ता है दोस्तों हमारे पार्टनरशिप के एग्रीमेंट में या partnership deed में। समझा कि नहीं समझा बोलो? यस और नो? बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अभी देखो आप, कभी कभी क्या होता है, ध्यान दो, ठीक है। अभी अपन कैसे होशियार लोग है, राइट। मान लो अभी उल्टी कहानी कर लेते, सही है, ध्यान देना। मेरा और एक फ्रेंड है जिसका नाम है नीलेश। क्या नाम है बोलो उसका? नीलेश नाम है, सही है। प्रोफेशन से ना वो प्रोफेशन से एक स्टॉक ब्रोकर है, शेयर ब्रोकर है, सही है। अभी ना उसको ऐसा लगा कि यार मेरा बिजनेस जो भी ना वो चल तो बहुत जोरदार रहा है, राइट, लेकिन ना उसको ऐसा लगा कि अगर मैंने मेरे बिजनेस में अगर सारंग को ले लिया ना, मुझे ले लिया ना, तो उसका है ना उसका बिजनेस एकदम तूफानी से बढ़ जाएगा, ठीक है, ऐसे उसको लगा, सही है। अभी अपन उसके पार्टनर में जाएंगे तो ऐसे वैसे जाएंगे क्या बोलो? नहीं है ना। मैं उसको शेयर भी मांगूंगा और उसको मैं जो भी एडवाइस दूंगा ना, नहीं नहीं ये परचेस कर, ये सेल कर, ऐसे मैं उसको बोलूंगा, सही है। और उसके लिए ना मैं हर महीने को उसको 5 लाख रुपए डिमांड करूंगा। कितना डिमांड करूंगा मैं उसको? 5 लाख रुपए डिमांड करूंगा, सही है। अभी देखो दोस्तों, ये जो भी 5 लाख में उसको डिमांड कर रहा है, ये उसके नजरिया से हो जाएगा प्रोफेशनल फीस। क्या हो जाएगा बोलो? प्रोफेशनल फीस, या फॉर the timing आप उसको सैलरी समझ लो, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, अगर जब भी नीलेश ने मुझे या जब भी कोई भी पर्सन को पार्टनरशिप एज अ पार्टनर करके अपॉइंट करता है ना, तो वो टाइम पे उनको पहले ही डिसाइड करके रखना पड़ता है कि जो भी पर्सन को हम हमारे बिजनेस में अपॉइंट कर रहे हैं उसको फ्यूचर में जाके कोई सैलरी देना है क्या, या उसको मान लो कोई कमीशन देना है क्या, या उसको मान लो कोई प्रोफेशनल फीस देना है क्या, यस और नो। और अगर ये पहले से डिसाइडेड नहीं रहेगा तो फिर बाद में उसको नहीं दे सकते। कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं? इसका मतलब दोस्तों कि हमारा जो भी पार्टनरशिप एग्रीमेंट है, हमारा जो भी partnership deed है, उसके अंदर ना मुझे पहले ही लिख के रखना पड़ेगा कि भाई ये लोगों को मुझे इतना इतना सैलरी देना है या नहीं देना है। कॉन्सेप्ट समझा क्या? तो इसको ही हम क्या बोलेंगे बोलो, salary commission if payable to any partner, समझा? तो ऐसी है ना दोस्तों बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें अपन क्या करते बोलो हमारे partnership deed में लिख के रखते हैं। क्या आपको यहां तक क्लियर है क्या बोलो? क्या आपको यहां तक एकदम अच्छे समझा? यस और नो प्लीज मुझे रिस्पॉन्स करो। क्या आपको यहां तक एकदम तोड़ समझा क्या बोलो? चलो अभी तक अपन ने क्या पढ़ा, एक मिनट में रिवाइज करें। यस, हमने सबसे पहले पार्टनरशिप मतलब क्या पढ़ा, पार्टनरशिप मतलब क्या, partnership is an organisation, वहां पे क्या होगा बोलो, two or more persons will come together and do business, right, ये हमने पढ़ा। उसके बाद मैंने क्या पढ़ा बोलो, पार्टनर्स के बीच में क्या होता है, एग्रीमेंट होता है। वो एक तो ओरल रह सकता है या रिटर्न रह सकता है। ओरल रहा तो फ्यूचर में प्रॉब्लम आ सकती है, रिटर्न रहा तो फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं आ सकती। अगर पार्टनरशिप का एग्रीमेंट अगर रिटर्न में रहेगा तो उसको अपन क्या बोलते हैं, partnership deed बोलते हैं। अच्छा, उसके बाद मैंने आपको क्या पढ़ा था कि जो भी पार्टनरशिप है उसका एक कानून है, उसका एक एक्ट है जिसका नाम है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, सही है। उसके सेक्शन 4 में हमको पार्टनरशिप का डेफिनेशन दिया हुआ है। इतना मैंने आपको कहानी सुनाया था। क्या आपको हर एक कहानी अच्छे से समझी क्या? जो भी अपनी कहानी चल रही क्या आपको उसमें मजा आया क्या बोलो? यस और नो प्लीज मुझे बोलो, प्लीज मुझे बोलो, फटाफट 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 मुझे बोलो, ठीक है। समझा कि नहीं समझा बोलो आपको? I hope आपको एकदम तोड़ समझा होगा, सही है। अभी ध्यान देना मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, सोना बाबू ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, अभी अपना जो भी पार्टनरशिप है ना, पार्टनरशिप, वो पार्टनरशिप पे कुछ फीचर्स है। पार्टनरशिप के क्या बोलो, कुछ फीचर्स है, राइट। अभी इसका एक मेमोरी टेक्निक मैंने आपको बना के दिया है। पार्टनरशिप के फीचर्स का एक मैंने मेमोरी टेक्निक बनाया है, वो आप लिख लेना, ठीक है। और वो मेमोरी टेक्निक है दोस्तों, ध्यान देना, वो मेमोरी टेक्निक है दोस्तों अपना सुरजा की पीढ़ी। क्या है बोले इसे, सुरजा की पीढ़ी नंबर 1 एंड लॉफुल है। कैसी है बोलो, सुरजा की पीढ़ी कैसी है, नंबर 1 एंड लॉफुल है। इतना मेमोरी टेक्निक लिख के लो, फिर आपको क्या है मैं हर एक चीज बोल दूंगा। कैसी बोलो, सुरजा की पीढ़ी कैसी है बोलो, एकदम नंबर 1 है और कैसी है, लॉफुल है, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, आपको बहुत अच्छे से समझने वाले, ठीक है, ध्यान देना। देखो दोस्तों, जो भी अपना पार्टनरशिप है ना, पार्टनरशिप ये जो भी देखो ध्यान दो, अपन क्या पढ़ रहे बोलो, हम पढ़ रहे दोस्तों फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप फर्म। क्या पढ़ रहे बोलो, फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप फर्म पढ़ रहे, सही है। अभी ध्यान देना, देखो दोस्तों, जो भी अपना पार्टनरशिप होता है ना, उसमें इसमें क्या होता है बोलो, सबसे पहले एक एग्रीमेंट होता है, राइट। तो मैंने आपको एग्रीमेंट के बारे में अभी पूरा उसका जो भी कहानी था वो बोल दिया था, राइट। एग्रीमेंट होता है, मैंने आपको बोला था ओरल रिटर्न, पूरा कहानी मैंने आपको इसका बोल दिया है, सही है, बहुत अच्छी बात है। अभी दूसरा ध्यान देना, नंबर ऑफ पार्टनर, सही है। अभी ध्यान दो, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, राइट। आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, जब भी आप किसी के साथ भी अगर पार्टनरशिप का बिजनेस करना चाहेंगे, राइट, तो आप मुझे बोलो वो पार्टनरशिप में कम से कम कितने लोग चाहिए रे बोलो? 2 लोग चाहिए। क्या मैं इसे बोल सकता हूँ क्या बोलो, मैं ना खुद का ही पार्टनर हूँ, क्या मैं इसे बोल सकता हूँ क्या बोलो? सारंग है ना, सारंग का ही पार्टनर है ना, हमारे फर्म में 100 सारंग करके लोग है, वो है ना एक दूसरे के पार्टनर। क्या ऐसे बोल सकता हूँ क्या बोलो? नहीं बोल सकता हूँ, सही है। तो हमेशा रखना दोस्तों, हमारा जो भी पार्टनरशिप है, हमारे पार्टनरशिप में मिनिमम 2% चाहिए। कितने चाहिए बोलो? मिनिमम 2% चाहिए, सही है। और ध्यान देना, बहुत अच्छे से सुनना। देखो दोस्तों, हमारे पार्टनरशिप में मिनिमम 2% तो चाहिए, लेकिन मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा आपके पार्टनरशिप में आप 50% को ले सकते हैं एज अ पार्टनर। कितने परसेंट को ले सकते हैं बोलो? 50, 50% को ले सकते हैं, सही है। तो कोई भी पार्टनरशिप में दोस्तों कम से कम 2 लोग चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 50 लोग चाहिए, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। लेकिन दोस्तों अगर आप जो भी बिजनेस कर रहे हो ना, अगर वो बिजनेस अगर आप बैंकिंग के रिलेटेड करते रहेंगे या अगर आप बैंक चलाते रहेंगे तो मैक्सिमम दोस्तों वहां पे 10 लोग ही आपके पार्टनर हो सकते हैं, सही है। मतलब इतना याद रखना दोस्तों कि पार्टनरशिप के केस में मिनिमम 2 लोग पार्टनर रहेंगे। अगर बैंकिंग बिजनेस नहीं रहेगा तो 50 लोग पार्टनर हो सकते हैं मैक्सिमम, और अगर बैंकिंग बिजनेस रहेगा तो 10 लोग वहां पे पार्टनर हो सकते हैं। समझा कि नहीं समझा बोलो? अरे एकदम इजी है ना। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया क्या बोलो, in the partnership maximum number of partners can be, आपको क्या क्वेश्चन आएगा, in the partnership maximum number of the partner can be, तो कितना आएगा बोलो 50। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन आया in the partnership maximum number of the partner in case of banking business will be, कितना आएगा बोले दोस्तों, वो आपका आएगा मिनिमम 10, सही है। और आपको, आप मुझे एक बात बोलो, मैक्सिमम कितना रहेगा बोलो, बैंकिंग केस में 10 रहेगा, सही है। और मिनिमम कितने चाहिए बोलो, 2 लोग चाहिए। मिनिमम कितने चाहिए बोलो, 2 लोग चाहिए। समझा कि नहीं समझा? अरे यस और नो मेरे यारो बोले, कितना इजी था, एकदम इजी क्या नहीं बोलो। क्या मैं आगे जा सकता हूँ क्या, क्या मैं आगे जा सकता हूँ बोलो, है ना, यस और नो। चलो अभी मैं आगे जा रहा हूं, ध्यान देना, ठीक है। देखो दोस्तों अभी ना ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। अभी आपको partnership deed मतलब समझाना, partnership deed मतलब क्या, एक एग्रीमेंट रहेगा, राइट। वो एग्रीमेंट में अपन हर एक चीजें लिखेंगे, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों हमारा जो भी पार्टनरशिप होगा ना, तो हमारे पार्टनरशिप में हमको क्या करना पड़ता है बोलो, प्रॉफिट और लॉस जो भी होगा उसको शेयर करना पड़ता है, राइट। अभी ध्यान देना, देखो दोस्तों अगर पार्टनर के बीच में अगर रिटर्न एग्रीमेंट होगा या partnership deed होगा, क्या बोला मैंने, अगर पार्टनर के बीच में अगर पार्टनर का partnership deed होगा या पार्टनर का अगर एग्रीमेंट होगा, तो वो केस में हम प्रॉफिट कैसे शेयर करेंगे पता है, वो जो भी partnership deed में लिखा होगा ना वैसे शेयर करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल ध्यान देना, मान लो दोस्तों मेरा एक फर्म है जिसका नाम है एबीसी एंड कंपनी। क्या नाम है बोलो? एबीसी एंड कंपनी नाम है, सही है। और ये बिजनेसमैन दोस्तों तीन पार्टनर है, कौन कौन? मिस्टर ए, मिस्टर बी और मिस्टर सी। ये तीन लोग कौन है बोलो? पार्टनर है, सही है। और हमारे बीच में दोस्तों एक partnership deed भी है। हमारे बीच में क्या बोले? partnership deed भी है, सही है। और हमारे ये partnership deed में हमने लिख के रखा है कि जब भी हमको प्रॉफिट होगा ना, वो केस में हम प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, हम करेंगे 5:3:2 में, सही है। तो हमेशा रखना दोस्तों, अगर आपके पार्टनरशिप में अगर partnership deed होगा और वो partnership deed में अगर आपको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में अगर बोला होगा तो वो केस में दोस्तों आप आपके partnership deed के हिसाब से प्रॉफिट को शेयर करेंगे, समझा। लेकिन अगर आपके पार्टनरशिप में अगर partnership deed नहीं है या partnership deed है लेकिन वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वाला क्लॉज नहीं, क्या बोला मैं, ध्यान देना, वापस बोलता हूं, ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। मैं आपको ये बोल रहा हूं कि अगर आपके पार्टनरशिप में आपके पास partnership deed है और उसमें लिखा भी हुआ है कि आपको प्रॉफिट को कौन से रेशियो में शेयर करना है, तो वो टाइम पे दोस्तों आप partnership deed में जो भी शेयर दिया ना, जो भी रेशियो दिया ना, वो हिसाब से आप प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। लेकिन अगर मान लो आपका partnership deed है लेकिन उसके अंदर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में कुछ भी बोला नहीं है, तो वो केस में दोस्तों हम क्या करेंगे कि हम इक्वली शेयर करेंगे। कैसे करेंगे बोलो? इक्वली शेयर करेंगे, सही है। तो इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर हमारे पार्टनरशिप में अगर partnership deed नहीं होगा तो वो केस में दोस्तों हमको जो भी प्रॉफिट या लॉसेस शेयर करने हैं ना, उसको हमको इक्वली शेयर करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा बोलिए? जैसे हमको उसको इक्वली शेयर करना पड़ेगा। समझा कि नहीं समझा बोलो? अच्छे से समझा कि नहीं? यस और नो मुझे प्लीज रिस्पॉन्स करो, ठीक है। यस, तो इतना याद रखना, सही है। तो आपका अगला पॉइंट कौन सा था बोलो? शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट वाला। कौन सा था बोलो? Sharing of profits and losses, सही है। अभी ध्यान देना दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, मान लो कि मेरा जो भी एक फ्रेंड है, क्या नाम था बोलो उसका, चलो अलग फ्रेंड ले लेता हूँ, राइट। मान लो मेरा एक फ्रेंड है, उसका नाम है सिद्धार्थ। क्या नाम है बोलो? सिद्धार्थ नाम है, सही है। एक दिन है ना सिद्धार्थ मेरे पास आया, सही है। वैसे तो अपन बहुत डेयरिंग वाले, राइट। तो सिद्धार्थ मेरे पास आया और सिद्धार्थ मेरे को बोला, सारंग मेरे को है ना लाइफ में बहुत बड़ा बनना है, ठीक है, तो अपन एक बिजनेस करते हैं। मैं बोला चलेंगे ना, करेंगे ना, क्या बिजनेस करना है बोल। वो बोल रहा है, वो उसने मुझे बोला मैं क्या करूंगा सारंग, तेरे पास आऊंगा और अपन दोनों मिलके क्या करते हैं ना, लोगों की किडनियां चुराते हैं, सही है। लोगों की क्या करते बोलो, किडनियां चुराते, उनको बेचते, सही है। अपन ना ऐसे लोगों के अलग अलग ऑर्गेन चोरी थे ना बॉडी को, उसको चोरेंगे और उसको बेचेंगे, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि क्या ऐसे टाइप का बिजनेस का पार्टनरशिप हो पाएगा? कह रहे क्या मुझे कानून बोलेगा? बोलो अपना जो भी गवर्नमेंट है ना, मोदी सरकार मुझे बोलेंगे हाँ हाँ सारंग कोई बात नहीं, तो एकदम अच्छे से कर लेना है ना, लोगों की किडनैपिंग एकदम पद्धति से चुराना, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूंगा और मैं आपका जो भी पार्टनरशिप है ना इसको मैं रजिस्टर भी करवा के दूंगा under the Indian partnership act 1932। क्या मुझे बोलो ना, क्या ऐसे चलेगा क्या बोलो रे? नहीं बोलो ना, आप मुझे आज बोल ही दो, ठीक है। वो मुझे बोल रहे हैं अपन क्या करेंगे, अपना जो भी इंडिया है ना, पूरे इंडिया में अपन क्या करेंगे, चरस गांजा वगैरह बेचेंगे, पूरा सुट्टा उट्टा बेचेंगे, ठीक है। आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि क्या ये अलाउड है क्या रे? नहीं है ना।
तो हमेशा रखना दोस्तों कि जब भी अपना पार्टनरशिप होता है ना, वो पार्टनरशिप हमेशा हमेशा आपका लॉफुल बिजनेस का होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बोलो? लॉफुल है ना, किडनैपिंग, मर्डर है ना, और कौन सा वो किडनैपिंग चोरना, उसका अपन पार्टनरशिप कर सकते हैं बोलो? नहीं कर सकते बाबा, ठीक है, ऐसा अलाउड नहीं है, ठीक है। इलीगल बिजनेस हो, कौन सा बिजनेस बोलो? इलीगल, शिव शिव शिव, ऐसे कुछ गलत काम करने का नहीं, सही है। तो हमेशा रखना पार्टनरशिप जो भी दोस्तों अपना लॉफुल बिजनेस का होता है। किसका होता है बोलो? लॉफुल बिजनेस का होता है, सही है। अभी आगे ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, आगे ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, हमारे पार्टनरशिप में ना जो भी लायबिलिटी होती है दोस्तों, वो अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। कैसे होती है बोलो? अनलिमिटेड लायबिलिटी। कैसे होती है बोलो? Unlimited, right. Unlimited मतलब है ना, हमारे पार्टनर को बाहर वालों को तब तक पैसा देना पड़ता है जब तक वो पैसा या वो लायबिलिटी नील नहीं हो जाती। कॉन्सेप्ट समझा? इसका मतलब दोस्तों, अगर कल जाके हमारे बिजनेस में अगर बहुत बड़ा लॉस हो जाता है और मान लो कि बाहर वाले लोगों को मुझे 10 करोड़ रुपीस देने, तो वो केस में मैं मेरे बिजनेस का तो पैसा दूंगा ही, यूज करूंगा ही, लेकिन जरूरत गिरी ना तो मुझे मेरे घर से भी पैसा लाना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझा? तो ये ना दोस्तों पार्टनरशिप का सबसे बड़ा लिमिटेशन, ये पार्टनरशिप का क्या बोलो, सबसे बड़ा लिमिटेशन, ठीक है। मैं वापस बोल रहा हूँ, ठीक है, यस, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा है सागर सर, किडनी बेचो और आईफोन ले लो, ये नालायक इंसान ऐसे करते क्या रहे। हाँ हाँ ठीक है। तो इतना याद रखना दोस्तों, पार्टनरशिप में ना जो भी पार्टनर का लायबिलिटी रहेगा ना वो अनलिमिटेड होता है। कैसे होता है बोलो? अनलिमिटेड होता है। समझा कि नहीं समझा बोलो, समझा कि नहीं? अभी एक बात बोलो आपको, सीक्रेट या एकदम सीक्रेट है, आपके और मेरे बीच के सीक्रेट है, ठीक है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, अपन पार्टनरशिप जब भी करते राइट, तो मैंने आपको क्या बोला कि पार्टनरशिप के केस में एग्रीमेंट रिटर्न होना चाहिए। कैसे होना चाहिए बोलो? रिटर्न होना चाहिए, राइट। और अपना इंडियन पार्टनरशिप एक्ट क्या बोलता बोलो कि जो भी पार्टनरशिप है दोस्तों उसके बीच का एग्रीमेंट करो या नहीं करो तुम्हारा चॉइस, राइट। लेकिन दोस्तों अगर आपको ये जो भी बिजनेस है ना, अगर ये बिजनेस को अगर आपको महाराष्ट्र में करना होगा पार्टनरशिप का, तो महाराष्ट्र में दोस्तों पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन करना ये मैंडेटरी है, कंपलसरी, सही है। और हमेशा रखना दोस्तों, अगर आपको पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन करना होगा ना तो उसके लिए आपको partnership deed ये सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बन जाता है, सही है। तो क्या मैं आपको ऐसे बोल सकता हूँ कि बोलो कि अगर कोई भी पर्सन को अगर महाराष्ट्र में अगर पार्टनरशिप का बिजनेस करना होगा तो उसको कंपलसरीली रिटर्न एग्रीमेंट करना पड़ेगा। क्या मैं ऐसे बोल सकता हूँ? सीधी बात है ना यार, विदाउट partnership deed है ना दोस्तों, पार्टनरशिप एक्ट के अंदर कोई भी पार्टनरशिप के बिजनेस का रजिस्ट्रेशन होता ही नहीं है, समझा? तो इसलिए दोस्तों मुझे क्या करना पड़ेगा बोलो, partnership deed मुझे बनाना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझा? इसका मतलब अगर महाराष्ट्र में अगर कोई भी पर्सन को पार्टनरशिप का बिजनेस करना होगा तो उसको यहाँ पे partnership deed बनाना जरूरी है, कंपलसरी है, मैंडेटरी है। समझा कि नहीं समझा बोलो? ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ध्यान में आ रहा है क्या बोलो, है ना? यस और नो बोलो। बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ।
ध्यान देना, सुनो ना, आप मुझे एक बात बोलो, सही है। मान लो दोस्तों जो भी अपना मुखिया है, कौन बोलो, मुकेश अंबानी जी है ना, जो भी अपना मुखिया है कौन बोलो, मुकेश अंबानी जी, राइट। एक दिन है ना मुकेश अंबानी जी को लगा कि यार ये सारंग है ना, ये बहुत इंटेलिजेंट बंदा है, सही है, इसको है ना अपने जियो के कंपनी में जरा उसको है ना बुला लेते, सही है। अभी मुकेश अंबानी को उस दिन रात को फोन आया, ट्रिंग ट्रिंग है ना, मैं बोला हाँ बोलो ना मुकेश जी क्या हुआ, वो बोले जरा आ, बोला कल ऑफिस पे आओ बोला है ना, तो बोला आता, ठीक है। और हमारे बीच में क्या हो गया, पूरा ऐसे एग्रीमेंट हो गया पूरा, और बोले कल से है ना तू मेरा पार्टनर बन जा, ठीक है, तेरे को मैं 90% शेयर दूंगा, मैं 10% रखूंगा, बस तू बहुत अच्छा इंसान, तेरे को 90% दे रहा हूँ, ठीक है, जलो मत, जलो मत मेरे ऊपर, ठीक है, नालायक लोगों, सही है। अभी ध्यान देना दोस्तों, आप मुझे एक बात बोलो, मैंने क्या किया दोस्तों, जो भी आपने मुखिया है राइट, मुखिया के साथ मैंने क्या किया बोलो, पार्टनरशिप किया, राइट। तो हमेशा रखना दोस्तों, जब भी कोई भी पर्सन अगर किसी और पर्सन के साथ अगर पार्टनरशिप में जाता है ना, तो वो केस में दोनों पर्सन का जो भी बिजनेस के ऊपर अधिकार है, हक है, वो ज्वाइंटली और कैसा होता है बोलो, एक साथ हर एक लोगों को समान अधिकार रहेगा। कैसे रहेगा बोलो, हर एक लोगों को समान अधिकार रहेगा, सही है। तो अगला पॉइंट वही चाहिए, क्या है बोलो, जॉइंट ओनरशिप एंड मैनेजमेंट। मतलब क्या कि मेरे को है ना, जब भी मुकेश अंबानी उसके बिजनेस में पार्टनर ले लेंगे ना, तो उसके बाद दोस्तों मेरा भी वो बिजनेस में उतना ही अधिकार रहेगा, वो बिजनेस के मैनेजमेंट मेरा भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल रहेगा जितना भी मुकेश सर का है। समझा कि नहीं समझा बोलो, ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, यस और नो, यस और नो? हाँ अच्छा, क्या बोल रहा है, हमें भूल मत जाना हेमंत, हेमंत बेटा तुम्हें कैसे भूल जाऊंगा भाई, मैं नहीं भूल जाऊंगा, सही है। चलो क्या समझा कि नहीं समझा बोला आपको, यस और नो। चलो अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, सही है। अभी अगला कॉन्सेप्ट दोस्तों आपका प्रिंसिपल एंड एजेंट, ठीक है। अभी ध्यान देना, देखो दोस्तों इसका मतलब ये होता है ना कि अपना जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है ना, वो बिजनेस का वो जो भी पर्सन बिजनेस चला रहा है मतलब पार्टनर, ये बिजनेस के लिए प्रिंसिपल होता है, मतलब मालिक होता है, समझा। हमेशा याद रखना, क्या याद रखना है बोलो कि जो भी अपना पार्टनरशिप फर्म है ना, वो पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से पार्टनर ये हमेशा प्रिंसिपल होगा, राइट, और दूसरे पार्टनर के नजरिया से पहला पार्टनर ये एजेंट होगा। इसका मतलब क्या, देखो मैं वापस बोल रहा हूं, ध्यान देना, क्या बोल रहा हूं मैं कि हमारा जो भी पार्टनरशिप फर्म है ना दोस्तों, वो पार्टनरशिप फर्म के लिए पार्टनर ये प्रिंसिपल होता है, राइट, और पार्टनर दूसरे पार्टनर के लिए वो पार्टनर ये एजेंट होता है, समझा। इसका मतलब हमारा जो भी पार्टनरशिप है वो पार्टनरशिप में जो भी पार्टनर होते हैं वो प्रिंसिपल भी होते हैं और वो एजेंट भी होते हैं। क्या होते हैं बोलो, वो प्रिंसिपल भी होते हैं और एजेंट भी होते हैं। समझा कि नहीं समझा, एकदम इजी था, समझा कि नहीं बोले जल्दी से, यस और नो, यस और नो बोले जल्दी से, ठीक है। चलो अभी ना दोस्तों बात को समझ लेना, अभी जो भी आपको मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, राइट, अभी आपको मैं दोस्तों यहाँ पे जो भी पढ़ाने जा रहा हूँ ये आपके जिंदगी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, सही है। तो आप एक काम करो दोस्तों, आपका जो भी टेक्स्ट बुक, आपका जो भी नोटबुक है ना, वो नोटबुक में आप हेडिंग डालो और वहां पे लिखो दोस्तों प्रोविजंस ऑफ, क्या लिखेंगे बोलो, provisions of Indian partnership act. क्या लिखेंगे बोलो, provisions of Indian partnership act, provisions of Indian partnership act 1932, 1932, सही है। अभी एकदम अच्छे से ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। सबसे पहले दोस्तों, सबसे पहले सबसे पहले एक रूल याद रखना, क्या ये इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजंस हमको एप्लीकेबल तभी होंगे जब हमारा partnership deed नहीं है, जब हमारा partnership deed नहीं है। क्या बोला मैंने? हमको ये इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में जो भी प्रोविजंस लिखे हैं वो प्रोविजंस को हमको तभी ही फॉलो करना है जब हमारा जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है उसके अंदर हमारी partnership deed नहीं है। क्या नहीं है बोलो? partnership deed नहीं है। या हमको ये प्रोविजन को तब फॉलो करना है जब हमारी partnership deed है, partnership deed है लेकिन उसके अंदर वो स्पेसिफिक क्लॉज लिखा नहीं है। इसका मतलब क्या समझ लो, जैसे कि फॉर एग्जांपल दोस्तों मेरा एक पर्सन है, जैसा अजिंक्य नाम का मेरा फ्रेंड है, राइट। मैंने क्या किया, अजिंक्य नाम के फ्रेंड के साथ एक पार्टनरशिप किया, सही है। और हमने ना दोस्तों कोई भी partnership deed या कोई भी पार्टनरशिप एग्रीमेंट बनाया ही नहीं, सही है। तो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, ये केस में दोस्तों आप मुझे एक बात बोलो कि क्या मुझे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के प्रोविजंस ये फॉलो करने पड़ेंगे या नहीं करने पड़ेंगे? प्लीज मुझे बोलो कि मैंने क्या किया, अजिंक्य के साथ क्या किया बोलो, पार्टनरशिप किया, राइट। और वो केस में हमने कोई भी partnership deed को बनाया नहीं। तो आप मुझे बोलो क्या वो केस में मुझे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के जो भी प्रोविजंस है क्या वो प्रोविजंस को मुझे फॉलो करना पड़ेगा क्या नहीं करना पड़ेगा बोलो? यस, 100% मुझे वो केस में फॉलो करना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझा? लेकिन दोस्तों मान लो दूसरा एक सिचुएशन आपको मैं देता हूं कि मेरा अजिंक्य के साथ जो भी पार्टनरशिप है, मान लो वो पार्टनरशिप में मैंने क्या किया, जो भी हमारी जो भी बातचीत थी, राइट, वो बातचीत मैंने क्या किया, एक और रिटर्न मैंने लिख लिया। कैसे लिख लिया बोलो? मैंने रिटर्न लिख लिया, राइट। या मान लो कि मैंने क्या किया, एक partnership deed बनाया। क्या किया बोलो? मैंने एक partnership deed बनाया, सही है। और ये partnership deed के अंदर मेरे जो भी प्रोविजन, हमारे जो भी आपने क्या बोलते हैं उसको बातचीत थी, राइट, जैसे कि हम कितने प्रॉफिट शेयर करेंगे क्या, ये मैंने हर एक चीज दोस्तों मेरे partnership deed में लिख लिया, सही है। तो क्या वो केस में दोस्तों मुझे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 का जो भी प्रोविजन है क्या वो मुझे फॉलो करना पड़ेगा क्या फिर नहीं करना पड़ेगा? इसका मतलब इतना ही याद रखना दोस्तों कि जब भी हमारे पार्टनरशिप के बिजनेस में हमारे पास partnership deed होगा तो वो केस में इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजंस हमको फॉलो करने की कोई भी जरूरत नहीं है, और अगर नहीं होगा तो फॉलो करना पड़ेगा, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। तो आप बोलेंगे सर ऐसे कौन से कौन से प्रोविजंस रहते बाबा? तो सबसे पहले दोस्तों आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है और वो है दोस्तों आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट। क्या बोलो? Distribution of profit. क्या बोलो? Distribution of profit. ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों आप मुझे एक बात बोलो, ठीक है, मैंने क्या किया, अपना जो भी अजिंक्य नाम का फ्रेंड है उसके साथ एक पार्टनरशिप तो मैंने कर लिया, सही है, ओके। अभी मैंने इसके साथ जो भी पार्टनरशिप किया दोस्तों, तो हमने फ्यूचर में जो भी प्रॉफिट होगा इसके बारे में हमने कुछ भी डिसाइडेड नहीं किया था। क्या बोला मैंने, फ्यूचर में जो भी हमको प्रॉफिट शेयर करना है ना उसके बारे में हमने कोई भी डिसीजन नहीं लिया था, सही है। तो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, ये सिचुएशन में, ये केस में दोस्तों हम फ्यूचर में कैसे प्रॉफिट शेयर करेंगे? तो हमेशा रखना, अगर हमारे पार्टनरशिप में अगर ये डिसाइडेड नहीं होगा तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजन में लिखा हुआ है कि आप जो भी प्रॉफिट है उसको इक्वली शेयर करेंगे। कैसे करेंगे बोलो इसको, आप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, एक जैसा डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कॉन्सेप्ट समझा क्या? तो इतना याद रखना दोस्तों, इतना याद रखना दोस्तों कि जब भी दोस्तों हमारे पार्टनरशिप का अगर partnership deed नहीं होगा तो वो केस में हमको इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजन के हिसाब से हमको इक्वली प्रॉफिट को शेयर करना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझा क्या? एकदम इजी। कैसा करना पड़ेगा? इक्वली करना पड़ेगा, सही है। अभी दूसरी बात समझ लो, दूसरी बात समझ लो, ठीक है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। <clears throat> दूसरा आपका टॉपिक है दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। क्या है बोलो? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो, सबसे पहले आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, what do you mean by drawings? आप मुझे बोल सकते हो कि ड्राइंग्स मतलब क्या? आप मुझे बोल सकते हो कि ड्राइंग्स मतलब क्या? तो हमेशा रखना दोस्तों क्या बोल रहा हूं, देखो जब भी ना दोस्तों हमारे बिजनेस में से ओनर या पार्टनर कुछ ना कुछ अगर पैसा लेके जाता होगा तो वो जो भी पैसा लेके जा रहा ना उसके ऊपर वो पार्टनर को, बिजनेस को कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ता है। क्या बोला मैंने? अगर हमारे बिजनेस में से कोई पर्सन, कोई पार्टनर अगर कुछ पैसा विड्रॉ कर रहा है, निकाल के लेके जा रहा है, तो वो केस में वो पार्टनर को वो पैसे के ऊपर कुछ ना कुछ इंटरेस्ट हमारे फर्म को देना पड़ेगा, राइट। तो इसको अपन बोलते हैं दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, सही है। तो हमेशा रखना दोस्तों कि जब भी हमारे पार्टनरशिप में या जब भी हमारे पार्टनरशिप के बिजनेस में अगर कोई भी पार्टनर फ्यूचर में कुछ पैसा अगर निकालता होगा तो उसके ऊपर का इंटरेस्ट ये पार्टनर को तभी ही देना पड़ेगा जब हमारे partnership deed में लिखा है, सही है। इसका मतलब दोस्तों अगर आपके partnership deed में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स के बारे में अगर कुछ भी जानकारी नहीं है या कुछ भी उन्होंने बोला नहीं होगा तो वो केस में दोस्तों हम पार्टनरशिप में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कलेक्ट कर नहीं सकते। कॉन्सेप्ट समझा? इतना याद रखना। क्या याद रखेंगे बोला, अगर partnership deed है और उसमें लिखा है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना पड़ेगा तो वही केस में दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का कॉन्सेप्ट आएगा, अदरवाइज इसको इग्नोर करना है। समझा कि नहीं समझा बोलो? समझा कि नहीं समझा बोलो? बहुत अच्छी बात है। समझा कि नहीं समझा? यस। अभी तीसरा टॉपिक है दोस्तों जिसका नाम है आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। क्या है बोला आपका जल्दी से? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, आप मुझे एक बात बोलो, सही है।
सबसे पहले कैपिटल मतलब क्या होता है रे, प्लीज आप मुझे बोलो, what do you mean by capital. तो हमेशा रखना दोस्तों, कैपिटल मतलब है ना हमारा जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है ना, ये पार्टनरशिप का बिजनेस को चलाने के लिए हमको कुछ ना कुछ फंड्स, कुछ ना कुछ पैसे लगते हैं, सही है। और वो पैसे को दोस्तों जो भी पर्सन हमारे बिजनेस में लेके आएगा ना, तो वो पैसे को हम बोलते हैं दोस्तों कैपिटल। वो पैसे को अपन क्या बोलते हैं बोलो, कैपिटल बोलते हैं, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी हमारे पार्टनरशिप में कोई भी पार्टनर अगर कुछ ना कुछ पैसा देता होगा तो वो पैसे को, वो कैपिटल के ऊपर हमारे फर्म को कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ता है, सही है। लेकिन दोस्तों ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारी फर्म वो पार्टनर को तभी देगा जब हमारे partnership deed में लिखा होगा, समझा क्या, जब हमारे partnership deed में लिखा होगा, सही है। इसका मतलब दोस्तों अगर हमारे partnership deed में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में कुछ भी लिखा नहीं है या हमारी partnership deed ही नहीं है, तो वो केस में दोस्तों हम इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजन को फॉलो करेंगे और वो प्रोविजन हमको ये बोलता है कि हमको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना नहीं है। समझा कि नहीं समझा बोलो, समझा कि नहीं समझा बोलो, एकदम अच्छे समझ रहे ना, एकदम सिंपल है, राइट। तो अभी तक आप मुझे बोलो ना, हमने कितनी चीजें देखी रहे। सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला बोलो कि पार्टनर्स के बीच में अगर partnership deed नहीं रहेगा तो कैसा बोलो, प्रॉफिट कैसे शेयर करने का, equally. Interest on drawing allowed है क्या बोलो, नहीं है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है क्या बोलो, नहीं है। कॉन्सेप्ट समझा क्या, एकदम इजी था। कॉन्सेप्ट समझा क्या, यस और नो, प्लीज मुझे रिस्पॉन्स करो। कॉन्सेप्ट समझा क्या, यस, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अभी चौथी कॉन्सेप्ट ध्यान देना, ध्यान देना दोस्तों, आपका चौथा कॉन्सेप्ट है इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन। कौन सा कॉन्सेप्ट है बोलो, interest on partners loan, interest on partners loan, सही है। अभी सबसे पहले दोस्तों आप लोग मुझे रिस्पॉन्स करेंगे, आप लोग मुझे बोलेंगे कि लोन मतलब क्या होता है रे, प्लीज मुझे बोलो, what do you mean by loan. एकदम इजी है, ठीक है, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, लोन मतलब हमारे बिजनेस ने अगर किसी पर्सन के पास से अगर कुछ पैसा लिया होगा तो वो पैसे को अपन लोन बोलते हैं, सही है। अभी यहां पे क्या लिखा है दोस्तों, आपको इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन बोल रहा है, राइट। इसका मतलब दोस्तों हमारे पार्टनरशिप ने अगर पार्टनर के पास से कुछ पैसा लिया होगा तो वो पैसे को अपन पार्टनर्स लोन बोलेंगे, राइट। और ये पार्टनर के लोन जब भी अपन बिजनेस लेता ना, पार्टनर के पास से जब भी लोन लेता ना, वो लोन के ऊपर दोस्तों हमारे बिजनेस को मिनिमम कितना, 6% पर एनम इंटरेस्ट देना पड़ता है। कितना देना पड़ता है बोलो, 6% पर एनम इंटरेस्ट देना पड़ता है, ठीक है। तो हमेशा रखना। अभी आप बोलेंगे सर क्यों देना पड़ता है, तो ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, अपने जो भी बिजनेस में पार्टनर्स होते हैं, अपने जो भी बिजनेस में कौन होते हैं बोलो, पार्टनर्स होते हैं, राइट। क्या पार्टनर हमारे बिजनेस में कुछ ना कुछ कैपिटल लाते कि नहीं लाते बोलो? हमारे बिजनेस में जो भी पार्टनर है दोस्तों, वो पार्टनर कुछ ना कुछ कैपिटल का पैसा लाते कि नहीं लाते बोलो, 100% लाते। और ये कैपिटल को छोड़ के भी अगर हमारे बिजनेस को अगर और पैसे की जरूरत गिरे, अगर क्या बोलो, और एक्स्ट्रा पैसे की अगर जरूरत गिरती है दोस्तों, तो वो केस में बिजनेस क्या करता है, वो पार्टनर के पास से दोस्तों कुछ लोन लेता है, सही ना। अभी आप मुझे एक बात बोलो ना, अगर मान लो बिजनेस को अगर पैसे की जरूरत गिर रही तो बिजनेस के पास कितने ऑप्शन रहेंगे? दो ऑप्शन। क्या ऑप्शन रहेंगे बोलो? एक तो अपना जो भी बिजनेस है ना वो हमारे पार्टनर के पास से ले लेगा, या क्या करेगा बोलो, वो आउटसाइडर के पास से ले लेगा, मतलब बैंक के पास से वगैरह ले लेगा, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो, अगर हमारा बिजनेस अगर बैंक से लोन लेता था तो क्या हमारे बिजनेस को, हमारे पार्टनरशिप को वो बैंक को कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ा होता या नहीं पड़ा होता बोलो? अगर हमारे पार्टनरशिप ने अगर बैंक के पास से कुछ ना कुछ लोन अगर लिया होता तो वो केस में दोस्तों हमको कुछ ना कुछ वहां पे पैसा या कुछ ना कुछ उसके ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ा होता क्या नहीं देना पड़ा होता बोलो? ऑब्वियसली देना पड़ा होता। तो इसलिए ये इंडियन पार्टनरशिप एक्ट हमको क्या बोलता है भाई कि अगर तुम बाहर से पैसा लेंगे तो उनको तो तुम इंटरेस्ट देंगे, फिर बाहर से लेने से एक काम करो ना, तुम तुम्हारे पार्टनर के पास से ले लो और उसको इंटरेस्ट दे दो। कॉन्सेप्ट समझ रहे? अभी आप मुझे एक बात बोलो ना, जब भी आप बैंक से लोन लेंगे राइट, तो बैंक आपको लगता है 6% में देगा? नहीं, बैंक आपको मिनिमम 7%, 8%, 12%, 13% देता है राइट। तो इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि जब भी हमारा पार्टनर हमारे पार्टनरशिप को कुछ ना कुछ लोन देता है ना, तो वो लोन के ऊपर अगर partnership deed नहीं भी रहेगा तो भी हमको 6% पर एनम से पार्टनर को इंटरेस्ट देना पड़ेगा, सही है। और याद रखना, कैपिटल मतलब लोन नहीं होता, क्या लोन ये अलग चीज है, कैपिटल के ऊपर अगर पार्टनर ने कुछ दिया होगा तो उसको अपन लोन बोलेंगे, समझा। लोन और कैपिटल में डिफरेंस है, वापस बोलो, लोन मतलब कैपिटल नहीं होता या कैपिटल मतलब लोन नहीं होता, दोनों अलग अलग चीज है, समझा। इंटरेस्ट जो भी कैपिटल देता है पार्टनर उसके ऊपर इंटरेस्ट देने का क्या बोलो, नहीं देने का। कब देने का? जब partnership deed में लिखा होगा। लेकिन इंटरेस्ट ऑन लोन हमको पार्टनर को देना पड़ेगा, भले ही हमारे partnership deed में लिखा होगा या नहीं लिखा होगा। और कितना देना पड़ेगा बोलो? हमको देना पड़ेगा दोस्तों 6% पर एनम। कितना देना पड़ेगा बोलो? 6% पर एनम देना पड़ेगा, समझा। बहुत अच्छी बात है, ठीक है, समझा, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अभी ध्यान देना दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। आपका अगला पॉइंट है दोस्तों जिसका नाम है आपका सैलरी और कमीशन। क्या है बोलो? सैलरी और कमीशन, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, अपना जो भी बिजनेस है ना, तो अपने बिजनेस में ना दोस्तों कुछ ना कुछ पार्टनर्स होते हैं, राइट। तो है ना कभी कभी क्या होता है मालूम है क्या, अपने जो भी पार्टनर्स है ना वो पार्टनर के पास से अपना बिजनेस से एक्स्ट्रा सर्विसेज लेता है। क्या करता है बोलो? एक्स्ट्रा एडिशनल सर्विसेज लेता है, सही है। तो जब भी दोस्तों हमारा पार्टनरशिप हमारे पार्टनर के पास से एक्स्ट्रा एडिशनल सर्विसेज लेता है ना, तो उसके कुछ ना कुछ फीस हमको वो पार्टनर को एज ए रेम्यूनरेशन करके देना पड़ता है, सही है। अभी ना दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि कोई भी पार्टनर मान लो अपने बिजनेस में एक्स्ट्रा सर्विस दे रहा, एक्स्ट्रा काम कर रहा, तो वो एक्स्ट्रा काम के हमको वो पार्टनर को सैलरी और कमीशन देना है या नहीं देना है, इसका हमको partnership deed में जिक्र करना चाहिए, समझा। मतलब दोस्तों अगर हमारे partnership deed में अगर पार्टनर को सैलरी देना है क्या, कमीशन देना है क्या, अगर इसका कोई भी जिक्र नहीं रहेगा या हमारे partnership deed अगर नहीं रहेगी, तो वो केस में दोस्तों हम कोई भी पार्टनर को सैलरी और कमीशन कुछ भी नहीं देंगे। क्या बोला मैंने? हम कोई भी पार्टनर को सैलरी भी नहीं देंगे और कमीशन भी नहीं देंगे। समझा कि नहीं समझा बोलो, समझा कि नहीं बोलो? एकदम इजी, राइट। तो आप मुझे एक बात बोलो, चलो भगवान के लिए एकदम जोरदार आप लोग बोलेंगे, ठीक है, यस। अपन क्या पढ़ रहे रे? हम पढ़ रहे दोस्तों provisions of Indian partnership act 1932, right. और उसमें सबसे पहले मैंने आपको क्या पढ़ाया था बोलो? Distribution of profit. अगर partnership deed नहीं रहेगा तो प्रॉफिट कैसे शेयर करेंगे? इक्वल शेयर करेंगे। अगर partnership deed नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं लेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देंगे, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन देंगे 6% पर एनम से। पार्टनर का कैपिटल और पार्टनर का लोन दोनों अलग कॉन्सेप्ट है, समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? और लास्ट में मैंने आपको बोला कि अगर हमारा partnership deed नहीं होगा या partnership deed है लेकिन उसमें सैलरी और कमीशन का अगर कोई जिक्र किया नहीं होगा, तो वो टाइम पे हम हमारे पार्टनर को कोई भी सैलरी कोई भी कमीशन नहीं देंगे। कॉन्सेप्ट समझा क्या? ओम बट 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 स्वाहा। ये किधर लिखा है बोलो? इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का जो भी 1932 के प्रोविजन है उसके अंदर हमको ये लिखा हुआ है। समझा कि नहीं समझा बोलो, यस और नो? चलो अभी लास्ट में ध्यान देना, लास्ट में ध्यान देना, ठीक है। मान लो दोस्तों, समझो मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान दो। देखो मान लो मैं कौन हूं बोलो, मैं और जो भी नीलेश राइट, हम दो लोग पार्टनर है, सही है। मैं और अजिंक्य, मान लो हम दो लोग पार्टनर है, सही, मैं और अजिंक्य, सही है। और अजिंक्य का है ना एक बहुत स्पेशल फ्रेंड है, राइट, जिसका नाम है दोस्तों नीलेश, जिसका क्या नाम है बोलो? नीलेश नाम है, सही है। अभी अजिंक्य बोला कि यार एक काम करते ना सारंग, अपन नीलेश को अपने बिजनेस में ले लेते ना पार्टनर करके, लेकिन मेरा और नीलेश का ना बिल्कुल पटता नहीं, सही है। मैंने अजिंक्य को बोला नहीं नहीं ये अलाउड नहीं है, नहीं कर सकता तू, ठीक है, देखो नहीं लेना है। तो क्या अजिंक्य के केस में दोस्तों जोर जबरदस्ती से वो नीलेश को मेरे बिजनेस में अपने पार्टनरशिप में ला के आ सकता है क्या बोले एज ए पार्टनर करके? नहीं लेके आ सकता। कॉन्सेप्ट समझा? इसका मतलब दोस्तों हमारे पार्टनरशिप में अगर हमको कोई भी पर्सन को अगर अपॉइंट करना होगा, अगर एडमिट करना होगा, अगर लेके आना होगा, तो वो केस में हम वो पर्सन को एज अ पार्टनर हमारे बिजनेस में तब तक अपॉइंट, तब तक एडमिट, तब तक लेके नहीं आ सकते जब तक सभी पार्टनर्स एग्री होंगे। तब कब तक बोलो? जब तक सभी पार्टनर्स एग्री होंगे, समझा? इसका मतलब दोस्तों अगर हमारे पार्टनरशिप में अगर हमको कोई भी पर्सन को अगर एडमिट करना होगा तो वो केस में हम उसको जब तक ऑल पार्टनर्स एग्री नहीं है तब तक हम उसको ला नहीं सकते। कॉन्सेप्ट समझा? और ये सब दोस्तों आपके थे, क्या था बोलो आपका जल्दी से, provisions of the Indian Partnership Act 1932। क्या था बोलो? Provisions of the Indian Partnership Act 1932 था, सही है क्या बोलो? चलो 2 मिनट का ब्रेक ले लो दोस्तों आप लोग, फिर अपन क्या करते हैं अगला कॉन्सेप्ट सीखते हैं। ये पानी वानी पी के आओ, एकदम जोरदार है ना पूरा, जहाँ पे जो करना है वो करके आओ। आपको मैं 2 मिनट का ब्रेक देता हूँ, सही है। फिर उसके बाद है ना अपने को बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है जिसका नाम है दोस्तों आपका मेथड्स ऑफ कैपिटल अकाउंट। क्या है बोलो आपका? मेथड्स ऑफ कैपिटल अकाउंट हमको पढ़ना है, सही है। और मैं वापस बोल रहा हूँ, अगर ये टॉपिक आप अगर छोड़ देते हो तो समझ लेना आपका जो भी क्वेश्चन नंबर ये ना, आपका जो भी चैप्टर नंबर 1 है, कौन सा, introduction to partnership and partnership final accounts, इसको आप सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैं वापस बोल रहा हूं, आपको मेथड्स ऑफ कैपिटल अकाउंट सीखना बहुत जरूरी है, सही है। 2 मिनट का ब्रेक ले लो, फिर मैं स्टार्ट करता हूं, सही है, यस और नो? चलो सब लोगों को मजा आ रहा है ना? लेकिन गाइस आप मुझे प्लीज बोलो सब लोगों को कैसा लग रहा है लेक्चर, सब लोगों को कैसा लग रहा है दोस्तों लेक्चर, बोलो जल्दी से। हाँ आपको एक कॉन्सेप्ट थोड़ा छूट गया, मैं आपको बोल दूंगा, ठीक है। सब लोगों को कैसे लग रहा है दोस्तों लेक्चर, आपको मजा आ रही है ना बहुत सारी, बोलो जल्दी से। आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है, एकदम जोरदार चल रही है ना? यस। और अकाउंट्स में हमको कितने लाने बोलो? 100 में से 100। कितने लाने के अपने को? 100 में से 100, उसके नीचे तो सोचना भी नहीं, यस और नो। 100 में से 100 हमको लाने भाई, ठीक है। 100 में से 100 तो लेके आएंगे, यस और नो। पूरी मेहनत करेंगे, राइट, पूरे एनर्जी के साथ पढ़ेंगे। अकाउंट्स को पढ़ना नहीं फोड़ना है, राइट। क्या करने बोला? अकाउंट्स को पढ़ना नहीं है, फोड़ना है। 100 में से 100 लेके आने, सही है। चलो बहुत अच्छी बात है। चलो स्टार्ट करें क्या हम लोग? स्टार्ट करें? सब लोग रेडी हो क्या? बोलो जल्दी से। ओए सब लोग रेडी हो क्या? और मुझे कमेंट में बताना आपको लेक्चर कैसे लग रहा है, आपको मजा तो आ रही है ना? कमेंट में बोलना, ठीक है। मुझे एकदम अच्छे से पढ़ाई हो रही है ना आपकी? यस और नो? यस। आप लाएंगे ना, हम सब लोग मिलके इतनी मेहनत करेंगे ना कि आपको 100 में से 100 आने के लिए भगवान भी मजबूर हो जाएगा, सही है। आपको उसको देने ही पड़ेंगे। आप इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि ऊपर वाला भी आपको मजबूर हो जाए आपको आउट ऑफ मार्क्स देने के लिए, सही है। चलो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, बहुत अच्छी बात है ना, पूरा माहौल बना देंगे, सही है अपन। चलो ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ दोस्तों। अभी देखो दोस्तों, अगला आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्लीज आप आपके नोटबुक पे लिखो, वहां पे लिखो दोस्तों मेथड्स ऑफ कैपिटल अकाउंट। कौन सा टॉपिक है बोलो? Methods of capital account. ये आपका आज का लास्ट टॉपिक होगा, ठीक है, आज का आपका लास्ट टॉपिक होगा। ये टॉपिक के बाद अपन आज लेक्चर रोक देंगे, सही है। ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट और आपका लास्ट टॉपिक है आज का, ठीक है। लेकिन ये टॉपिक को आपको 100% पूरा कॉन्सेंट्रेशन देना पड़ेगा, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, सही है। देखो दोस्तों, हमारा जो भी बिजनेस है ना पार्टनरशिप का, वो पार्टनरशिप के बिजनेस में जो भी पार्टनर्स होते हैं राइट, वो पार्टनर क्या करते हैं दोस्तों, वो पार्टनर क्या करते हैं मालूम है क्या, कुछ ना कुछ पैसा एज अ कैपिटल करके हमारे बिजनेस में लेके आते हैं। क्या करते हैं बोलो, वो पार्टनर हमारे बिजनेस में कुछ ना कुछ पैसा एज अ कैपिटल करके लेके आते हैं, सही है। अभी जब भी दोस्तों हमारा पार्टनर ये हमारे बिजनेस में एक कैपिटल लेके आता है दोस्तों, तो ये कैपिटल को रिकॉर्ड करने के लिए, ये कैपिटल के अकाउंटिंग करने के लिए हमारे पास दो मेथड है। कितनी मेथड से बोलो, हमारे पास दो मेथड है दोस्तों। और उसमें से पहला मेथड है दोस्तों आपका, जिसका नाम है मेरे यारो नन्हे मुन्ने बच्चों, उसका पहला नाम है दोस्तों जो है आपका फिक्स्ड कैपिटल मेथड। कौन सा है बोले जल्दी से, फिक्स्ड कैपिटल मेथड, सही है। पहला कौन सा है बोलो, फिक्स्ड कैपिटल मेथड है। और दूसरा है दोस्तों आपका, वो है आपका फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। कौन सा होता है बोलो आपका, fluctuating capital method, fluctuating capital method, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों, जो भी फिक्स्ड कैपिटल मेथड होता है ना, वो कैपिटल में आपके जो भी पार्टनर का कैपिटल है, जो भी किसका बोलो, पार्टनर का कैपिटल है ना, वो पार्टनर का कैपिटल हमेशा सेम टू सेम होगा, हमेशा दोस्तों इक्वल होगा। कैसे होगा बोलो, हमेशा सेम टू सेम होगा, हमेशा इक्वल होगा, राइट। इसका मतलब दोस्तों ये पार्टनर का साल के शुरुआत में या at the beginning of the year, at the what, beginning of the year दोस्तों, जो भी कैपिटल होगा वही capital at the end of the year भी होगा। एट the क्या बोला, एंड ऑफ the year भी होगा। इसका मतलब दोस्तों जब भी मुझे मेरे पार्टनर के कैपिटल का अकाउंटिंग अगर फिक्स्ड कैपिटल मेथड से करना होगा, वो टाइम पे मेरे पार्टनर का कैपिटल हमेशा कांस्टेंट रहेगा, सही है। और अगर दोस्तों मुझे मेरे पार्टनर के कैपिटल का अकाउंटिंग अगर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से करना होगा, तो वो टाइम पे दोस्तों मेरे पार्टनर का जो भी कैपिटल है वो हमेशा और हमेशा फ्लक्चुएट होगा, हमेशा और हमेशा चेंज होगा, हमेशा और हमेशा डिफर होगा, समझा। इसका मतलब दोस्तों हमारे पार्टनर का बिगिनिंग में, ईयर के शुरुआत में जो भी कैपिटल था वो कैपिटल और at the end of the year जो कैपिटल रहेगा, दोनों हमेशा अलग अलग होगा। कॉन्सेप्ट समझा क्या? बस इतना समझ लो। क्या समझ लेंगे बोलो? यस, इतना समझ लो कि पार्टनरशिप के केस में जो भी पार्टनर का कैपिटल होता है वो कैपिटल को रिकॉर्ड करने के दो मेथड्स होते हैं, जिसमें से पहला मेथड होता है उसको अपन बोलते हैं फिक्स्ड कैपिटल मेथड, जो भी दूसरा मेथड होता है उसको अपन बोलते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। अगर फिक्स्ड कैपिटल मेथड से मैं मेरे पार्टनर का कैपिटल अकाउंट अगर ड्रॉ कर रहा हूं, तो वो टाइम पे ये कैपिटल जो भी पार्टनर का है वो at the beginning of the year जो था वो आखिरी में रहेगा और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में हमेशा कैपिटल चेंज होगा, सही है। अभी आप बोलेंगे सर अगर एग्जाम में हमको कैपिटल कौन सा मेथड से करना है या पार्टनर के कैपिटल का जो भी आपका अकाउंट वगैरह बनेगा वो हमको कौन से मेथड से सॉल्व करना है, तो आप हमेशा रखना दोस्तों, अगर आपको पार्टनरशिप के क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला या पार्टनरशिप का क्वेश्चन साइलेंट है, चुपचाप बैठा है एकदम, ठीक है, तो वो केस में दोस्तों आपको जो भी पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा वो आपको फ्लक्चुएटिंग कैपिटल बनाना से, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से बनाना होगा, समझा। इसका मतलब दोस्तों फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड ये आपका डिफॉल्ट मेथड है, समझा। ये आपका कैसा है बोलो, डिफॉल्ट मेथड है, समझा। कुछ भी नहीं बोला है तो आपको प्रॉब्लम को फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से सॉल्व करना पड़ेगा, सही है। अभी ध्यान देना मेरे यारो, मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सही है। अगर आपको क्वेश्चन में उन्होंने बोला है कि solve the partners capital account by fixed capital method, ये आपको अगर ऐसे बोला होगा the mister ए जिसका capital at the beginning of the year 2 lakh था, उसका at the end of the year भी 2 लाख ही रहना चाहिए, इसका मतलब वो फिक्स्ड कैपिटल मेथड की बात कर रहा है। और हमेशा रखना दोस्तों कि जब भी फिक्स्ड कैपिटल मेथड से आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा तो वो टाइम पे दोस्तों आपको जिंदगी में दो अकाउंट बनाने पड़ते हैं, सही है। और उसमें से पहला अकाउंट होता है दोस्तों जिसको हम बोलते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्या बनाना पड़ता है बोलो, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमको बनाना पड़ता है। और दूसरा अकाउंट हमको बनाना पड़ता है दोस्तों जिसको मैं बोलूंगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। क्या बनाना पड़ेगा बोलो, पार्टनर्स करंट अकाउंट। दूसरा क्या बनाना पड़ेगा बोलो, पार्टनर्स करंट अकाउंट, सही है। लेकिन दोस्तों अगर मैं प्रॉब्लम को फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से अगर सॉल्व कर रहा हूं तो वो टाइम पे मुझे सिर्फ और सिर्फ एक ही अकाउंट बनाना पड़ेगा जिसका नाम रहेगा दोस्तों पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्या बनाना पड़ेगा बोलो, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, समझा। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों अभी सबसे पहले मैं जो भी आपके साथ डिस्कशन करूंगा ना, वो डिस्कशन मैं आपके साथ ये फिक्स्ड कैपिटल मेथड वाला करूंगा। कौन सा करूंगा मैं आपके साथ डिस्कशन? फिक्स्ड कैपिटल मेथड वाला करूंगा। इसका मतलब कि हमको जो भी पार्टनर का कैपिटल बनाना है ना, वो हमको फिक्स्ड कैपिटल मेथड से करना है, ठीक है। अभी ध्यान देना, अच्छे से सुनना, ठीक है। देखो दोस्तों सबसे पहले आप मुझे एक बात बोलो, फिक्स्ड कैपिटल मेथड में पार्टनर का कैपिटल सेम रहेगा क्या चेंज होगा बोलो? प्लीज मुझे आप बोलो, फिक्स्ड कैपिटल मेथड में जो भी पार्टनर का कैपिटल होगा वो सेम रहेगा क्या चेंज होगा बोलो? यस, वो सेम रहेगा, सही है। इसका मतलब दोस्तों हमको ये केस में दो चीजें बनानी पड़ेंगी, जिसमें से पहला है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और दूसरा है पार्टनर्स करंट अकाउंट, सही है। अभी आप मुझे बोलेंगे सर कि फिर जब भी हम सर यहाँ पे पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो वो केस में हम कौन सी कौन सी चीजें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डाले और कौन सी कौन सी चीजें हम पार्टनर्स करंट अकाउंट में डाले, सही है। अभी आपका एक क्वेश्चन आएगा, सही है। अभी ध्यान देना दोस्तों, नन्हे मुन्ने बच्चों में क्या बोल रहा हूं, जब भी दोस्तों आप किससे करेंगे बोले जल्दी से, जब भी आप दोस्तों पार्टनर फिक्स्ड कैपिटल मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो टाइम पे दोस्तों आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम चार चीजें डालनी पड़ेगी। कितनी चीजें डालनी पड़ेगी बोलो? सिर्फ और सिर्फ चार चीजें डालनी पड़ेगी, सिर्फ चार चीजें, सही है। सबसे पहले दोस्तों आपको डालना पड़ेगा यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल का बैलेंस। सबसे पहले आपको क्या आएगा बोलो? ओपनिंग कैपिटल का बैलेंस आएगा। दूसरा दोस्तों आपका आएगा क्लोजिंग कैपिटल का बैलेंस। दूसरा क्या आएगा बोलो? क्लोजिंग कैपिटल का बैलेंस। तीसरा आएगा दोस्तों एडिशनल कैपिटल। तीसरा क्या आएगा बोलो? एडिशनल कैपिटल आएगा। और चौथा आएगा मेरे यारो ड्रॉइंग्स अगेंस्ट कैपिटल। चौथा क्या आएगा बोलो? Drawings against capital. चौथा क्या आएगा बोलो? Drawings against capital, सही है। ये चार ही चीजें दोस्तों हमको हमारे पार्टनर कैपिटल अकाउंट में डालनी पड़ेगी जब हम फिक्स्ड कैपिटल मेथड से प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। समझा कि नहीं समझा बोलो? इतना समझा क्या? अभी ध्यान देना दोस्तों मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना, ध्यान देना। और दोस्तों ध्यान देना, और जब भी दोस्तों मुझे पार्टनर को, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो मुझे पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, या मान लो कि मुझे पार्टनर को सैलरी देना है, या मान लो मुझे पार्टनर को कमीशन देना है, या मान लो मुझे पार्टनर को रेंट देना है, या मान लो मुझे पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन लोन देना है, या मान लो मुझे पार्टनर को यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का लेना है, पैसा लेना है, या मान लो मेरे पार्टनर ने क्या किया, ड्राइंग्स किया, क्या किया बोलो, ड्राइंग्स किया। तो ये सब चीजें ना दोस्तों मैं कहां पे डालूंगा, करंट अकाउंट में डालूंगा। कहां पे डालूंगा बोलो, करंट अकाउंट में, सही है। अभी एक बात आपको मैं बहुत सीक्रेट बोल रहा हूं, आपको किसी ने भी नहीं बोला होगा, सही है। देखो दोस्तों पार्टनर जब भी ड्राइंग्स करता है ना, जब भी क्या करता है बोलो, ड्राइंग्स करता है ना दोस्तों, तो ये ड्राइंग्स है ना, ये दो प्रकार की होती है। सबसे पहले ड्राइंग होता है दोस्तों जिसको अपन बोलेंगे ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल। क्या बोलते हैं बोलो, ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल बोलते हैं उसको, सही है। और दूसरा जो भी ड्राइंग होता है ना दोस्तों, उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट। क्या बोलते हैं बोलो, ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट बोलते हैं, सही है। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर आपको क्वेश्चन में सिर्फ उन्होंने ड्राइंग्स बोला है, सिर्फ क्या बोला है बोलो, ड्राइंग्स बोला है, इसका मतलब ये आपका ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट हो गया। इसका मतलब क्या हो गया बोलो, ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट हो गया, सही है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में उन्होंने स्पेसिफिकली बोला होगा mister A has withdrawn the amount from his capital, इसका मतलब दोस्तों हो जाएगा वो ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल। समझा क्या, ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? अगर कुछ भी नहीं बोला है तो आपका आएगा दोस्तों ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट, और अगर स्पेसिफिकली बोला होगा तो आपका हो जाएगा ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल, सही है। तो जब भी दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे करंट अकाउंट में ये जो भी मैंने ड्राइंग्स लिखा ना, तो ये ड्राइंग्स है आपका दोस्तों ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट। कौन सा है बोलो, ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट है, सही है। वापस बोल रहा हूं, ये आपका हो गया ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट। अगर आपको कुछ भी नहीं बोला है तो वो केस में आपका हो जाएगा वो ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट, और अगर आपको स्पेसिफिकली बोला है तो वो केस में आपका हो जाएगा ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल। समझा कि नहीं समझा?
समझा कि नहीं समझा बोलो जल्दी से, यस और नो। अच्छे से ध्यान देना, एकदम अच्छे से ध्यान देना, ठीक है, आपको हर एक चीज समझ आएगा, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना। आपका जो भी महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का अकाउंट्स है ना, वो महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के अकाउंट्स में आप जब भी पार्टनरशिप का फाइनल अकाउंट्स पढ़ते हो, जब भी आप क्या करते हो बोलो, पार्टनरशिप का फाइनल अकाउंट पढ़ते हो ना, वो फाइनल अकाउंट आपके महाराष्ट्र बुक में, महाराष्ट्र जो भी सिलेबस है ना उसमें रॉन्ग वे से दिया है, ठीक है, पूरा गलत पढ़ा रहे आपको, ठीक है, लेकिन हमको गलत पढ़ना पड़ेगा, सही है, आपको गलत पढ़ा रहे महाराष्ट्र बुक वाले लोग, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं आपको गलत पढ़ना पड़ेगा क्योंकि आपको 12th पास होना है, सही है। हमेशा रखना दोस्तों, हमेशा रखना, हमेशा रखना, ठीक है। आपको क्या गलत है आपको हर एक चीज बोल दूंगा। देखो दोस्तों, हम जो भी 12th standard में आपके महाराष्ट्र के बुक में अपन जब भी फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, तो वहां पे हमको वो बोल रहे हमको ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ेगा, वो बोल रहे हमको यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना पड़ेगा, और वो बोल रहे हमको दोस्तों बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, सही है। लेकिन दोस्तों जब भी आप partnership फाइनल अकाउंट्स के प्रॉब्लम सॉल्व करते हो तो यहाँ पे आपको सिर्फ ये तीन चीजें नहीं बनानी पड़ती है। एक्चुअल में आपके सिलेबस में नहीं है, फिर भी आपको बोल रहा हूं, आपको ना दोस्तों यहाँ पे चार चीजें बनानी चाहिए, और उसमें से पहला चीज है दोस्तों आपका ट्रेडिंग अकाउंट, आपका दूसरा चीज है दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तीसरा चीज है दोस्तों आपका profit and loss appropriation account, और चौथा है दोस्तों आपका बैलेंस शीट, सही है। मैं वापस बोल रहा हूं, ठीक है, आपके सिलेबस में आपको ये प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट अगर आपने नहीं किया तो आप पार्टनरशिप के अकाउंटिंग रॉन्ग वे से पढ़ रहे हो, समझा क्या? मैं आपको सीधा बोल रहा हूं, अभी हमको तो जैसे सिलेबस में दिया है वैसे हमको पढ़ना पड़ेगा, वैसे हमको पढ़ाना पड़ेगा, राइट। लेकिन दोस्तों ये आपका गलत है, सही है। अभी ध्यान दो क्यों, ध्यान दो क्यों, ध्यान दो क्यों। आपको एक छोटे से एग्जांपल के ऊपर से आपको ये मैं बोल दूंगा ये गलत क्यों है, ठीक है। अभी ध्यान दो, कोई टेंशन नहीं है, मैं वापस बोल रहा हूं, जो भी लोगों को आगे सीए, सीएमए, सीएस करना है वो लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है, सही है। और मैं अगर आपको अकाउंट पढ़ाऊंगा तो मैं आपको पूरे डिटेल में जाऊंगा, तब तक मैं आपको पढ़ा ही नहीं सकता, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों बात को समझ लो, बात को समझ लो। मान लो दोस्तों आपका जो भी घर है, ये आपका घर है, सही है, आपका क्या है बोलो, घर है, सही है। आपके घर में ना एक फंक्शन है, आपके घर में क्या बोलो, एक फंक्शन है, सही है। और आपके घर में ना दोस्तों सिर्फ 10 लोगों का खाना बना है। कितने लोगों का खाना बना है बोलो, 10 लोगों का खाना बना है, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, जब भी हमारे घर में कोई भी फंक्शन, कोई भी प्रोग्राम, कोई भी कार्यक्रम होता है तो वो टाइम पे हम हमारे पहले गेस्ट को खाना खिलाते हैं या खुद खा लेते हैं? प्लीज आप मुझे बोलो, जब भी हमारे फंक्शन में, हमारे घर में, हमारे प्रोग्राम में अगर हमारा कुछ भी अगर होता है तो वो केस में हम सबसे पहले हमारे गेस्ट को खाना खिलाते हैं क्या हम खुद खाएंगे बोलो? ऑब्वियसली हमारे गेस्ट को खिलाते, राइट। तो वैसे ही दोस्तों हम जब भी हमारे पार्टनर को, हम जब भी क्या बोलो, हमारे पार्टनर को दोस्तों हम जब भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देते हैं, हम जब भी दोस्तों सैलरी देते हैं, हम जब भी कमीशन देते हैं, तो ये हमने हमारे पार्टनर को तभी देना चाहिए ना जब हमारे पास सफिशिएंट प्रॉफिट होगा। अभी आप मुझे बोलो ना कि मान लो आपके घर में यहाँ पे प्रोग्राम चल रहा है, राइट, और आपके घर में आपके पास गेस्ट है और वो गेस्ट का खाना पीना होने के बाद अगर कुछ बचा तो ही हम खाएंगे ना। आप मुझे बोलो ना, आप मुझे एक बात बोलो ना, जब भी हमारे घर में कोई भी फंक्शन होगा तो हम क्या करेंगे, पहले गेस्ट को वगैरह खिला देंगे, मतलब बाहर वालों को खिला देंगे, और वो होने के बाद अगर कुछ बचता है तो हम खुद खाएंगे। यस और नो बोलो, कैसे आएंगे बोलो, है ना, रुको रुको गेस्ट, पहले हम खाना खा लेते और बचा तो फिर हम आपको बुला लेंगे। ऐसे होता है क्या बोलो? नहीं होता है, सही है। तो वैसे ही दोस्तों आपके पार्टनरशिप में ना जो भी आपके पार्टनर होते, जो भी आपके कौन होते बोलो, पार्टनर होते हैं ना दोस्तों, वो पार्टनर मतलब हमारे घर वाले लोग होते। कौन होते बोलो? हमारे घर वाले लोग होते, सही है। और हमारे घर वाले लोगों को हम खाना तभी देंगे जब बाकी के लोगों को दिया जाएगा, यस और नो। इसका मतलब दोस्तों ये जो भी पार्टनर को हम यहाँ पे, जो भी हम पार्टनर को यहाँ पे सैलरी देते हैं, या जो भी हम पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देते हैं, जो भी हम पार्टनर को कमीशन देते हैं, जो भी हम पार्टनर को प्रॉफिट का शेयर देते हैं, तो ये सब चीजें दोस्तों हमको पार्टनर को तभी देना चाहिए जब हमको नेट प्रॉफिट मिले। जब हमको क्या मिले बोलो? नेट प्रॉफिट मिले, सही है। अगर हमारे बिजनेस में अगर हमको नेट प्रॉफिट मिला ही नहीं तो हम कैसे देंगे बोलो? नहीं देंगे, लॉजिकल नहीं देना चाहिए, सही है। लेकिन दोस्तों ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, और आप मुझे बोलो दोस्तों कि हमारा जो भी पार्टनरशिप का बिजनेस है उसमें हमको नेट प्रॉफिट हुआ है या नहीं हुआ है, ये हमको कहां से समझता है बोलो? तो हमको ये समझता है दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, सही है। तो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अगर हमने हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ही अगर पार्टनर का सैलरी डाल दिया, अगर यहाँ पे हमने पार्टनर का कमीशन डाल दिया, तो क्या हमको ये समझ में आएगा क्या दोस्तों कि हमारे पास ये सफिशिएंट नेट प्रॉफिट है क्या, जिसके बाद हम पार्टनर को सैलरी या कमीशन दे पाए? नहीं समझेगा। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस में ही डाल रहे हैं ना सब चीजें, फिर नेट प्रॉफिट आ रहा, सही है। इसलिए दोस्तों ये आप जो पढ़ रहे हो ना गलत पढ़ रहे हो, सही है। हमेशा रखना दोस्तों, आप सिर्फ इतना याद रखना, ठीक है, आपके नॉलेज के लिए मैं बोल रहा हूं। क्या बोल रहा हूं कि जब भी दोस्तों आपके पार्टनरशिप में आपको आपके पार्टनर को अगर कुछ देना होगा तो वो पार्टनर को जो भी अपन देते ना वो आपका एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है। क्या होता है बोलो? एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है। इसका मतलब हम नेट प्रॉफिट में से बांटते, कॉन्सेप्ट समझा। लेकिन दोस्तों जब भी आप कोई भी चीजों को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में डालते हो ना, तो वो आपका दोस्तों चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है। क्या होता है बोलो? आपका चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है, सही है। लेकिन याद रखना पार्टनर को हम जो भी देते हैं वो हमारा एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है, not the charge against profit, समझा। इसलिए आप जो भी पढ़ रहे हो गलत पढ़ रहे हो, सही है।
लेकिन अभी के लिए आप एक काम करो दोस्तों, आपको क्या करना है, आपके पार्टनर को जो भी देना है ना उसको आप क्या करना, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में डाल देना। क्यों? आपके बुक में लिखा है, सही है। इसका मतलब अगर आपको पार्टनर को सैलरी देना है तो आप कहां पे डालेंगे बोलो, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में डालेंगे, सही है। अभी आप चलो एक मुझे एक बात बोलो, ठीक है, आप लोग मुझे एक बात बोलो, क्या बोलेंगे ध्यान देना। देखो दोस्तों, जब भी आप आपके पार्टनर को कुछ देते हो, जब भी आप आपके पार्टनर को कुछ देते हो, राइट, तो सबसे पहले आप मुझे बोलो दोस्तों कि जो भी आपका पार्टनरशिप का बिजनेस है और जो भी आपका पार्टनर है, जो भी आपके पार्टनरशिप का बिजनेस है और जो भी आपका पार्टनर है, क्या ये सेम पर्सन है क्या अलग अलग है बोलो? आप मुझे बोलो ना, जो भी अपना पार्टनरशिप का बिजनेस है और जो भी पार्टनर है, ये दोनों लोग ये एक ही पर्सन है क्या अलग अलग पर्सन है बोलो? दोनों लोग अलग अलग पर्सन है, सही है। मतलब इसका मतलब ये याद रखना दोस्तों, एक याद रखना दोस्तों कि जब भी दोस्तों मैं क्या क्या बोल रहा हूं ध्यान देना, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं दोस्तों कि जो भी आपका ये पार्टनरशिप फर्म होता है और जो भी आपका ये पार्टनर होता है ना, ये दोनों लोगों को हम डिफरेंट पर्सन करके एज्यूम करते हैं as per your separate legal entity concept. क्या बोला? As per your separate legal entity concept, separate legal entity concept. और एक बात याद रखना दोस्तों, हमारा पार्टनरशिप हमारे पार्टनर को जो भी सैलरी देता है, जो भी कमीशन देता है, जो भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देता है, जो भी प्रॉफिट में से शेयर देता है, ये हमारे पार्टनरशिप पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेंडिचर होता है। क्या होता है बोलो? एक्सपेंडिचर होता है, खर्चा होता है, राइट। लेकिन दोस्तों वो सब चीजें हमारे पार्टनर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इनकम होती है। क्या होती है बोलो? इनकम होती है। कॉन्सेप्ट समझा? तो इतना याद रखना दोस्तों कि जब भी मुझे मेरे पार्टनर को सैलरी देना होगा, जब भी मुझे मेरे पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना होगा, जो भी देना होगा वो सब मेरे फर्म का एक्सपेंडिचर होगा और वो पार्टनर का इनकम होगा। कॉन्सेप्ट समझा? अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी कोई भी पार्टनर को अगर कुछ पैसा मिलने वाला रहेगा, कुछ पैसा अगर मिलने वाला रहेगा तो वो पार्टनर का प्रॉफिट है, राइट। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जो भी हमारा पार्टनर होता है, जो भी हमारा कौन होता है बोलो, पार्टनर होता है, वो पार्टनर क्या करता है बोलो, बिजनेस में कैपिटल लाता है, सही है। तो आप मुझे बोलो दोस्तों कि पार्टनर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डेटर है या क्रेडिटर है बोलो, प्लीज मुझे बोलो। जो भी पार्टनर है वो हमारे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो क्रेडिटर है। इसका मतलब दोस्तों हमको हमारे बिजनेस को, हमारे पार्टनर को जो भी देना होगा उसका हमेशा क्रेडिट बैलेंस होगा, समझ रहे हो ना। मतलब पार्टनर को जब भी मुझे देना है तो उसकी वजह से हमारा देना क्या होगा बोलो, बढ़ जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो कि मेरे पार्टनर ने मेरे बिजनेस में 10 लाख रुपए लगाए, सही है। तो ये 10 लाख रुपए दोस्तों मेरे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो लायबिलिटी होगा ना। आप मुझे बोलो ना, बैलेंस शीट में जो भी आप कैपिटल डालते हो वो आप कहां पे डालते हो बोलो, वो आप लायबिलिटी साइड में डालते हो, सही है। तो इतना याद रखना दोस्तों कि हमको पार्टनर को जो भी देना होता है ना, उसके वजह से पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस है बढ़ जाता है। क्या होता है बोलो, पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस है बढ़ जाता है। जैसे कि सीधी बात है ना, जब भी मान लो कि मेरा पार्टनर मेरे बिजनेस अगर कैपिटल लगा रहा है, राइट, तो वो हमको देना है, मतलब हमारा क्रेडिट बैलेंस बढ़ गया। अगर मुझे पार्टनर को सैलरी भी देना है तो क्या हो जाएगा बोलो, पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस और बढ़ जाएगा। इसका मतलब दोस्तों एक बात हमेशा रखना कि हमारे पार्टनरशिप फर्म को अगर हमारे पार्टनर को अगर कुछ देना होगा, कुछ पे करना होगा, तो उसकी वजह से दोस्तों पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस हमेशा बढ़ जाएगा और हमारे पार्टनरशिप फर्म का एक्सपेंडिचर या खर्चा बढ़ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझा? लेकिन दोस्तों अगर हमारे पार्टनरशिप फर्म को, अगर हमारे किसको बोलो, पार्टनरशिप फर्म को अगर पार्टनर के पास से कुछ लेना होगा दोस्तों, तो पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस कम हो जाएगा। इसका मतलब हमारा वो इनकम होगा या गेन होगा। समझा कि नहीं समझा बोलो? इसका मतलब दोस्तों कि हमको मान लो कि हमारे पार्टनर ने जो भी ड्राइंग किया इसके ऊपर मान लो कि हमारे पार्टनरशिप हमको इंटरेस्ट है, क्या चाहिए बोले जल्दी से, इंटरेस्ट है, राइट। हमारे पार्टनर जो भी ड्राइंग किया उसके ऊपर मान लो हमारे पार्टनरशिप क्या कर रहा है बोलो, इंटरेस्ट ले रहा है, क्या कर रहा है बोलो, इंटरेस्ट ले रहा है, राइट। तो ये हमारे पार्टनरशिप का क्या हो गया बोलो, इनकम हो गया बेटा, क्या हो गया बोलो, इनकम, राइट। और हमेशा रखना अगर एक पर्सन का इनकम होता है तो दूसरे पर्सन का एक्सपेंडिचर होता है, सही है। तो आप मुझे बोलो ना, जब भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है ना, अभी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग मतलब क्या कि हमारे पार्टनर ने हमारे पार्टनरशिप में अगर कुछ पैसा विड्रॉ किया होगा तो उसके ऊपर वो पार्टनर को हमारे बिजनेस को कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ेगा। इसका मतलब दोस्तों वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ये हमारे पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इनकम होगा। कॉन्सेप्ट समझा? इसका मतलब दोस्तों जब भी हमारे पार्टनरशिप फर्म को हमारे पार्टनर के पास से अगर कुछ भी लेना होगा तो वो हमारे पार्टनरशिप फर्म का इनकम होता है और पार्टनर का खर्चा होता है, सही है। और जब भी पार्टनर का खर्चा होगा तो वो टाइम पे पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस कम हो जाएगा, और जब भी दोस्तों पार्टनर को इनकम होगा तो वो टाइम पे पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस बढ़ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझा कि इतना समझा क्या बोलो, इतना आपको समझा क्या, प्लीज मुझे बोलो। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अगर मेरे पार्टनरशिप को पार्टनर को अगर सैलरी देना है, क्या मुझे अच्छे से बोलो, ठीक है, मेरे पार्टनरशिप को अगर पार्टनर को अगर सैलरी देना है दोस्तों, तो क्या ये सैलरी की वजह से मेरे पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस ये बढ़ेगा क्या नहीं बढ़ेगा बोलो, प्लीज मुझे बोलो ना, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा बोलो। ऑब्वियसली बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारे पार्टनरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से वो खर्चा है और वो पार्टनर के पॉइंट ऑफ व्यू से इनकम है, और पार्टनर का इनकम मतलब क्रेडिट बैलेंस बढ़ेगा, सही है। दूसरा, मान लो कि मेरे पार्टनरशिप को वो पार्टनर को कमीशन देना है, तो वो केस में आप मुझे बोलो ऑब्वियसली क्या होगा बोलो, मुझे मेरे पार्टनरशिप फर्म को पार्टनर को कमीशन देना है, मतलब हमारा खर्चा होगा और पार्टनर का इनकम होगा। इनकम मतलब क्या, उसका क्रेडिट बैलेंस बढ़ेगा, सही है। तीसरा, मेरे पार्टनरशिप को मुझे पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, इसके वजह से मेरे पार्टनरशिप का एक्सपेंडिचर होगा और वो पार्टनर का इनकम होगा, मतलब उसका क्रेडिट बैलेंस बढ़ जाएगा। मेरे पार्टनरशिप फर्म को वो पार्टनर को प्रॉफिट देना है, इसका मतलब बोलो हमारे बिजनेस का खर्चा हो रहा है और वो पार्टनर का फायदा हो रहा है, मतलब उसका क्रेडिट बैलेंस बढ़ेगा, सही है। इसका मतलब दोस्तों अगर मैं कंक्लूड करूं तो हमेशा रखना दोस्तों, जब भी हमको हमारे पार्टनर को कुछ देना होगा तो उसका इफेक्ट पहला जाएगा हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में, और दूसरा जाएगा दोस्तों वो पार्टनर का जो भी कैपिटल अकाउंट है या जो भी करंट अकाउंट है उसके क्रेडिट में। कॉन्सेप्ट समझे, ये कब होगा बोलो, जब हमारे फर्म का या हमारे पार्टनरशिप का खर्चा होगा, सही है, या एक्सपेंस होगा, राइट। लेकिन दोस्तों अगर हमारे बिजनेस को वो पार्टनर के पास से कुछ पैसा लेना है, कुछ पैसा रिसीव करना है, तो वो टाइम पे दोस्तों वो हमारे पार्टनरशिप के प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में जाएगा, क्योंकि वो हमारे पार्टनरशिप फर्म का इनकम होगा, गेन होगा, राइट। और उसका मतलब वो हमारे पार्टनर के कैपिटल के कहां पे जाएगा बोलो, डेबिट में जाएगा बेटा, कहां पे जाएगा बोलो, डेबिट में जाएगा, समझा। अभी आप बोलेंगे सर अभी आप हमको ये बोलो कि कौन से टाइम पे हमको ये जो भी चीज है ये हमको पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में डालनी है और पार्टनर के करंट अकाउंट में डालनी है, सही है। अभी ध्यान देना मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, है ना, बाल गोपालो, ध्यान देना। देखो दोस्तों अगर हमको क्वेश्चन में उन्होंने फिक्स्ड कैपिटल मेथड बोला होगा तो वो केस में हमको पार्टनर को जो भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, हमको पार्टनर को जो भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लेना है, हमको पार्टनर को जो भी सैलरी देना है, जो भी कमीशन देना है, जो भी रेम्यूनरेशन देना है, या हर एक चीज दोस्तों हम पार्टनर के करंट अकाउंट में डालेंगे। समझा कि नहीं समझा बोलो? क्यों? सीधी बात है, ध्यान देना। देखो दोस्तों जब भी मैं पार्टनर को सैलरी दूंगा तो उसका जो भी ओपनिंग कैपिटल का बैलेंस है वो बढ़ेगा कि नहीं बोलो? ऑब्वियसली बढ़ेगा, सही है। और हमको तो जो भी आपका फिक्स्ड कैपिटल मेथड है उसमें हमको पार्टनर का कैपिटल तो हमेशा कांस्टेंट रखना है, इसलिए इतना याद रखना दोस्तों कि जब भी आपको फिक्स्ड कैपिटल मेथड से सॉल्व कर रहे हैं ना, तो वो टाइम पे ये interest on capital, salary, commission, rent, interest on loan, देखो ये इंटरेस्ट ऑन लोन और रेंट है ना, ये एक्चुअली चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, लेकिन आपके सिलेबस के लिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं। इतना याद रखना कि आपको ये जो भी चीज है दोस्तों ये आपको पार्टनर के करंट अकाउंट में डालना पड़ेगा, सही है। और यस ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, फिर आप जब भी फिक्स्ड कैपिटल मेथड में दोस्तों कैपिटल अकाउंट बनेंगे तो क्या करेंगे, ध्यान देना। देखो कभी कभी क्या होता है मालूम है दोस्तों, कि अपना जो भी बिजनेस है ना, अपने बिजनेस में पैसे की जरूरत रहती है, राइट। तो कभी कभी क्या होता है दोस्तों, जो भी पार्टनर होता है ना, वो पार्टनर हमारे बिजनेस में कुछ ना कुछ कैपिटल लेके आएगा, कुछ ना कुछ पैसा लेके आएगा, सही है। तो बिजनेस चालू होने के बाद अगर हमारा पार्टनर अगर कोई अगले टाइम अगर और अगर कैपिटल के लिए पैसा लेके आएगा तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों एडिशनल कैपिटल, राइट। और जब भी दोस्तों हमारा पार्टनर अगर एडिशनल कैपिटल लाएगा या अगर वो ड्रॉइंग्स करता है कैपिटल में से, तो ये दो ही चीजें दोस्तों हमारे पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाएगी। कौन से मेथड में बोलो? फिक्स्ड कैपिटल मेथड में। अगर मैं कंक्लूड करना चाहूं तो under fixed capital method we prepare two accounts, उसमें से first account will be partners capital account, another account will be partners current account. And partners capital account में सिर्फ चार चीजें आएगी under fixed capital method, that will be opening balance of the capital, closing balance of the capital, additional capital and drawings against capital. Concept समझा? और ये चार चीजें छोड़ के बाकी की जो भी चीजें रहेंगी वो आपकी सबके सब पार्टनर्स के करंट अकाउंट में जाएंगी। समझा कि नहीं समझा बोलो? एकदम इजी है। अगर हमको फिक्स्ड कैपिटल मेथड बोला है तो we will prepare two accounts, partners capital account, partners current account. Partners capital account में सिर्फ चार चीजें जाएंगी, opening balance, closing balance, drawings against capital और आपका क्या बोला बोले से मैंने आपको लास्ट में बोला एडिशनल कैपिटल। समझा क्या रे? बस इतना ही डालना है, सही है। और ये छोड़ के बाकी की जो भी चीजें आपको डालनी है करंट अकाउंट में, सही है। और अगर दोस्तों आपको क्वेश्चन में पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के बारे में कुछ भी नहीं बोला होगा तो वो टाइम पे दोस्तों आप फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड फॉलो करेंगे। और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में हम सिर्फ एक ही अकाउंट बनाते हैं जिसका नाम है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, राइट। और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और पार्टनर्स करंट अकाउंट ये दोनों अलग अलग चीजें, सही है, समझ रहे हो ना। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में दोस्तों हम वो सभी चीजें डाल देंगे जो हमको देखो ध्यान देना, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में अपन क्या करेंगे, अपन ये भी डालेंगे और ये भी डालेंगे, दोनों डाल देंगे, लेकिन कौन से मेथड में बोलो, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में, राइट। इसका मतलब दोस्तों मैं आपको ये बोल सकता हूं लास्ट में कि जब भी हम दोस्तों फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो वो टाइम पे दोस्तों आपका पार्टनर कैपिटल अकाउंट मतलब क्या, तो आपके फिक्स्ड कैपिटल मेथड का partner capital account plus partner current account, ये दोनों का मिलन मतलब दोस्तों आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हो जाता है। समझा कि नहीं समझा बोलो? दोनों का मिलन मतलब क्या दोस्तों, आपका पार्टनर का कैपिटल अकाउंट हो जाता है। कॉन्सेप्ट समझा? चलो अपन एक काम करते दोस्तों, ये जो भी है ना इसके ऊपर अपन एक क्वेश्चन सॉल्व करते, सही है। तो आपको मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं आपको समझ जाएगा। क्या सब लोग रेडी हो क्या बोलो क्वेश्चन के लिए? यस और नो? क्या सब लोग रेडी हो क्या बोलो जल्दी से? क्या आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है कि यस और नो? प्लीज मुझे बोलो। ये क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर देते हो ना तो आपको जो भी मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं आपको समझ जाएगा। यस और नो? क्या सब लोग रेडी हो क्या बोलो जल्दी से?
एकदम इजी क्वेश्चन है, ठीक है। चलो जल्दी से आ जाओ दोस्तों क्वेश्चन पे, इसके नोट्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों क्या लिखा है यहाँ पे, Anand and Bharat are partners sharing profits and losses in the ratio of 2:3, सही है। मतलब आनंद एंड भारत ये दो लोग पार्टनर है, उनका प्रॉफिट कैसे शेयर करे बोलो, 2:3 में शेयर करे, सही है। आगे देखो क्या बोल रहे हैं वो, आगे देखो क्या बोल रहा है, ऑन 1/4/2019, मतलब क्या बोलो, at the beginning of the year. 1/4/19 मतलब क्या, वहां पे लिख के रखो आप, क्या बोलो ये, at the beginning of the year, वहां पे लिख के रखो, एट the what बोलो, beginning of the year, right. क्या बोल रहे हैं वो, their capital balances are, मतलब आनंद का कितना है देखो जल्दी से, आनंद का कैपिटल बैलेंस है दोस्तों 60,000 और भरत का कैपिटल बैलेंस है दोस्तों 30,000, राइट। और उन्होंने ड्यूरिंग their कुछ ड्राइंग्स भी किए, तो कितने किए बोलो, 12,000 और 10,000, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोला, मैंने आपको क्या बोला कि ड्राइंग्स जो भी ना दोस्तों ये दो प्रकार की होती है। सबसे पहले ड्राइंग होती है वो होती है ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट, और दूसरा होता है दोस्तों ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल, राइट। और अगर आपको दोस्तों क्वेश्चन में उन्होंने कुछ भी नहीं बोला होगा, सिर्फ ड्राइंग्स बोला होगा, इसका मतलब ये आपके ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं बोला, आपके ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट की बात कर रहे हैं। समझा कि नहीं समझा बोलो, क्या आपको समझा कि नहीं बोलो, बहुत अच्छा। आगे, as per the agreement partners are allowed, क्या बोल रहे हो, as per the agreement partners are allowed 10% interest on capital, right, okay. मतलब हमको यहाँ पे पार्टनर के जो भी कैपिटल है उसके ऊपर हमको उसको इंटरेस्ट भी देना है, राइट। और हमको दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी लेना है, सही है। आगे क्या बोल रहे हैं वो, Anand get salary 2500 per month and Bharat is entitled to get commission on 3% on the net sales। क्या बोल रहा है, भरत को भी क्या करना है बोलो, हमको कमीशन पे करना है। भरत को क्या करना है बोलो, हमको कमीशन पे करना है, सही है। और आगे क्या बोल रहे हैं देखो जल्दी से, the firm profit is 60,000, prepare partners capital account for the year ended 31 March 2019। हमको क्या करना है बोलो, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमको यहाँ पे प्रिपेयर करना है, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों बात को समझ लो। सबसे पहले मैं क्या करूंगा ना, यहाँ पे मैं क्या करूंगा, फ्लक्चुएटिंग मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। किससे करूंगा बोलो, फ्लक्चुएटिंग मेथड से मैं क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, सही है। अभी आप मुझे जल्दी से बोलो दोस्तों कि जब भी मैं क्वेश्चन को फ्लक्चुएटिंग मेथड से सॉल्व करता हूं वो टाइम पे दोस्तों मैं कौन से कौन से अकाउंट बनाऊंगा रे, प्लीज मुझे बोलो। जब भी दोस्तों मैं यहाँ पे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा तो मैं कौन से कौन से अकाउंट बनाऊंगा बोलो। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पे बनाऊंगा, वो मैं बनाऊंगा यहाँ पे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। क्या बनाऊंगा बोलो, सिर्फ मैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाऊंगा, सही है। हमेशा रखना, जब भी आपको फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से सॉल्व करना है वो टाइम पे आप सिर्फ और सिर्फ पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, सही है। अभी ध्यान देना, देखो दोस्तों पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का एक छोटा सा फॉर्मेट है, सही है। पूरा फॉर्मेट है दोस्तों आपका पर्टिकुलर्स और पार्टनर्स के नेम। क्या फॉर्मेट है बोलो आपका, पर्टिकुलर्स और पार्टनर के नेम, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, आपका जो भी क्वेश्चन है, अपने क्वेश्चन में कितने पार्टनर है बोलो? दो पार्टनर है, कौन कौन है बोलो? आनंद एंड भरत, सही है। तो अपन क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे बनाएंगे आनंद। सबसे पहले क्या बनाऊंगा बोलो, यहाँ पे मैं जल्दी से आनंद बनाऊंगा और दूसरा मैं बनाऊंगा दोस्तों यहाँ पे भरत, सही है। और वैसे ही मुझे क्या करना है, यहाँ पे क्रेडिट साइड का भी बनाए, क्या बोलो? पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, क्या बोलो? Particulars Anand and Bharat. समझा कि नहीं समझा बोलो? एकदम इजी है, सही है, यस। ये आपका क्या हो गया बोलो, फॉर्मेट रेडी हो गया, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, एकदम अच्छे से ध्यान देना, कोई भी लिखना मत, मैं आपको इसका टाइम दे दूंगा, ठीक है, लिखने के लिए मैं आपको इसके लिए टाइम दे दूंगा, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों, सबसे पहले क्या बोला उन्होंने, आनंद एंड भरत के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में बात कर रहे हैं, सही है। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी आप कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ना पार्टनरशिप के, वहां पे आपको उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो लिखना है और वो है दोस्तों आपका 2:3, राइट। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि हमारे पार्टनरशिप में जब भी हमको फ्यूचर में प्रॉफिट होगा तो ये प्रॉफिट को हमारे आनंद और भरत ये 2:3 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कैसे करेंगे बोलो? 2:3 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सही है। अभी कोई भी लिखना मत, सिर्फ ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूं, ठीक है। अभी देखो दोस्तों आगे क्या बोल रहे हो, जरा आगे देखो क्या बोल रहे हैं फटक करके। यस, अभी देखो आगे क्या बोल रहे हैं, ध्यान देना। अरे यार क्या हुआ, एक मिनट, हाँ आगे देखो क्या बोल रहे हैं वो। Yes, the capital balances are 60,000 and 30,000, right. मतलब ये जो भी आनंद एंड भरत है ना, इनका ओपनिंग बैलेंस कितना है बोलो, 60,000 एंड 30,000, राइट। तो मैं क्या करता हूं दोस्तों, यहाँ पे लिखता हूं बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। अभी हमेशा रखना, हमेशा रखना, हमारे पार्टनर का जो भी कैपिटल का बैलेंस होता है उसको हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, और क्रेडिट बैलेंस मतलब हम क्रेडिट साइड में बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन करेंगे। समझा क्या? ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बहुत अच्छी बात है, सही है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ दोस्तों बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, और वो कितना आएगा ध्यान देना, तो वो आएगा दोस्तों यहाँ पे 60,000 एंड 30,000, सही है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ 60,000 और 30,000, 60,000 और 30,000। इतना समझा करे, इतना समझा, बहुत अच्छा है, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या बोल रहे हैं वो, as per the agreement the partners are allowed 10% interest on capital, सही है। अभी आपका जो भी बुक है ना दोस्तों, वहां पे एक इंपॉर्टेंट नोट लिख के रखना। क्या लिख के रखना बोलो, इंपॉर्टेंट नोट लिख के रखना। और वो इंपॉर्टेंट नोट ये है दोस्तों, वहां पे लिखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, वहां पे लिख के रखो दोस्तों, interest on capital is always calculated, is क्या बोलो, always calculated on opening balance. किसके करते बोलो, always calculated on opening capital balance. On क्या बोलो, ओपनिंग कैपिटल बैलेंस, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, प्लीज ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, सही है। देखो दोस्तों यहाँ पे उन्होंने हमको क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो भी हमारे पार्टनर का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वो कितना परसेंट देना है बोलो हमको, वो हमको देना है दोस्तों 10% से। कैसे देना है बोलो, 10% से देना है, सही है। अभी आप मुझे बोलो हमारे पार्टनर का जो भी कैपिटल है वो कितना है दोस्तों, बोलो प्लीज, हमारे पार्टनर का कैपिटल कितना है बोलो, तो आनंद का है 60,000 और भरत का कितना है बोलो 30,000। अभी हमको क्या करना है बोलो, आनंद और भरत को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी मुझे हमारे पार्टनरशिप फर्म को, आनंद को या भरत को, अगर मुझे उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना होगा तो उसकी वजह से पार्टनर का प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? आप मुझे बोलो ना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मतलब क्या? हमारे पार्टनरशिप फर्म ने जो भी पार्टनर के पास से कैपिटल लिया है उसके ऊपर हमको पार्टनर को इंटरेस्ट देना है। तो हमारे फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमेशा एक्सपेंडिचर होता है और पार्टनर का हमेशा फायदा होगा, समझा? और हमेशा रखना दोस्तों, जब भी पार्टनर का फायदा होगा मतलब हमको पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में लिखना पड़ेगा। कहां पे लिखना पड़ेगा बोलो? क्रेडिट में लिखना पड़ेगा। इतना समझा क्या? तो ध्यान देना दोस्तों, तो 60,000 के ऊपर हमको 10% से मतलब हमको दोस्तों 6,000 रुपीज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा आनंद को, और हमको भरत को देना पड़ेगा दोस्तों 3,000। समझा कि नहीं समझा बोलो? समझा कि नहीं? एकदम इजी था, राइट? कुछ नहीं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का हमने एडजस्टमेंट कर लिया, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है वो देखो, देखो क्या बोल रहा है, interest on drawing is to be charge at 12% per annum, right. इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि हमारे पार्टनर ने बिजनेस में से जो भी ड्राइंग किया उसके ऊपर फर्म पार्टनर के पास से 12% पर एनम से इंटरेस्ट को कलेक्ट करेगा। कॉन्सेप्ट समझा? अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी हमारा पार्टनर या जब भी हमारी पार्टनरशिप फर्म हमारे पार्टनर के पास से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेगा तो वो केस में दोस्तों पार्टनर का नुकसान होगा, पार्टनर का लॉस होगा, समझा? और पार्टनर का लॉस मतलब पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के डेबिट में लिखना है, समझा क्या? कहां पे लिखना है बोलो? डेबिट में लिखना है, सही है। तो मैं इसलिए दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो भी है ना, ये मैं पार्टनर के कैपिटल के डेबिट में लिखूंगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, समझा? अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, सही है। अभी देखो ना, ध्यान दो, देखो दोस्तों हमारे पार्टनर ने ड्राइंग कितना किया देखो जरा, तो यहां पे लिखा है हमारे पार्टनर ने ड्राइंग किया दोस्तों 12,000 एंड 10,000, सही है। अभी ध्यान देना, आप मुझे एक बात बोलो, जब भी दोस्तों पार्टनर ड्राइंग कर रहे, इसका मतलब क्या पार्टनर हमारे बिजनेस में से पैसे को निकाल रहे या नहीं निकाल रहे बोलो? आप मुझे बोलो ना, जब भी हमारे बिजनेस में से पार्टनर ड्राइंग करते हैं इसका मतलब पार्टनर हमारे बिजनेस में से पैसा निकाल रहे, सही है। और हमेशा रखना, जब भी हमारे पार्टनर हमारे बिजनेस में से पैसे को विड्रॉ करेंगे, निकालेंगे, वो टाइम पे पार्टनर का कैपिटल कम हो जाएगा। अभी आप मुझे बोलो, पार्टनर के कैपिटल का हमेशा कौन सा बैलेंस रहता बोलो? क्रेडिट बैलेंस रहता। अभी मुझे पार्टनर के कैपिटल को कम करना है, इसका मतलब मुझे पार्टनर के कैपिटल को डेबिट करना पड़ेगा, सही है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे पहले टू ड्रॉइंग्स लिखता हूं। कितना है बोलो जल्दी से ड्रॉइंग्स, मेरा ड्रॉइंग्स है दोस्तों यहाँ पे 12,000 और कितना है बोलो जल्दी से यहाँ पे 10,000, कितना है बोलो 12,000 एंड 10,000, राइट। अभी आप मुझे एक बात बोलो तो क्वेश्चन को एकदम आराम से पढ़ो, ये क्वेश्चन को एकदम आराम से पढ़ो, आहिस्ते आहिस्ते पढ़ो, अपने को कोई दिक्कत नहीं, कोई गड़बड़ नहीं, ठीक है। अभी आप मुझे एक बात बोलेंगे दोस्तों ये क्वेश्चन में जो भी यहाँ पे पार्टनर ने ड्राइंग किया है, मतलब जो भी पार्टनर ने यहाँ पे 12,000 या 10,000 रुपया विड्रॉ किया है, आप मुझे बोलो क्या आपको क्वेश्चन में यहाँ पे ड्राइंग का डेट दिया है क्या रे? मतलब कौन से डेट में पार्टनर ने वो पैसे को निकाला, ये आपको बोला है क्या? बोलो नहीं बोला है, सही है। इसका मतलब दोस्तों हमको ये क्वेश्चन में से ये समझ रहा है कि हमारे क्वेश्चन में पार्टनर ने ड्राइंग्स तो किया है, पैसे को तो निकाला है, पैसे को तो विड्रॉ किया है, लेकिन वो पैसे को उसने विड्रॉ कब किया, राइट। और जब तक दोस्तों हमको ये पता नहीं रहेगा कि हमारे पार्टनर ने बिजनेस में से जो भी ड्रॉ किया है, बिजनेस में से जो भी पैसा निकाला है वो कब निकाला है, तब तक दोस्तों हम वो ड्राइंग के ऊपर का इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं कर सकते, सही है। तो हमेशा रखना दोस्तों एक प्रोविजन दिया हुआ है। क्या प्रोविजन है कि जब भी दोस्तों हमारे क्वेश्चन में हमको पार्टनर ने जो भी पैसा विड्रॉ किया है, मतलब उसका डेट या अगर हमको उसका तारीख अगर दिया नहीं होगा, इसका मतलब अगर हमारे क्वेश्चन में पार्टनर ने जो भी ड्राइंग किया है उसके डेट ऑफ ड्राइंग के बारे में अगर हमको कुछ भी नहीं दिया होगा, तो वो केस में दोस्तों हम पार्टनर को जो भी ये ड्राइंग के ऊपर का इंटरेस्ट चार्ज करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ हम 6 मंथ्स का चार्ज करेंगे। क्या करेंगे बोलो? 6 मंथ्स का चार्ज करेंगे। इसका मतलब मैं क्या करूंगा, जो भी पार्टनर ने ये 12,000 रुपीज विड्रॉ किया है या 10,000 रुपीज विड्रॉ किया है, इसके ऊपर जो भी मैं 12% इंटरेस्ट लूंगा तो ये मैं सिर्फ और सिर्फ 6 मंथ्स का लूंगा। आप बोलेंगे 6 मंथ्स का क्यों? तो इसका मतलब दोस्तों इसका रीजन ये है क्योंकि हमको क्वेश्चन में उन्होंने डेट ऑफ ड्राइंग दिया नहीं है और डेट ऑफ ड्राइंग नहीं पता, मतलब मैं एज्यूम करूंगा कि हमारे पार्टनर ने ड्यूरिंग the year, मतलब साल के बीच में ड्राइंग्स निकाला है। क्या क्या बोलो? ड्यूरिंग the year, साल के बीच में हमारे पार्टनर ने ड्राइंग किया है, इसका मतलब हमको 6 मंथ्स का इंटरेस्ट लेना है, सही है। अभी ध्यान देना, तो आप मुझे बोलो दोस्तों जल्दी से 12,000 का 12% से 6 मंथ्स के लिए कितना इंटरेस्ट आता है, प्लीज मुझे बोलो। 12,000 का दोस्तों प्लीज मुझे बोलो, 12,000 का 12% से 6 मंथ्स के लिए कितना इंटरेस्ट आता है? तो वो आता है दोस्तों 720, राइट, पहले का। और दूसरे का कितना आता है बोलो जल्दी दोस्तों, दूसरे का आएगा मेरे हिसाब से 600, सही है। और ये जो भी ना दोस्तों ये फिगर को मैं डालूंगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के सामने, तो मैं डालूंगा 720 और 600। क्या आपको ये समझा कि नहीं समझा? क्या आपको ये समझा कि नहीं समझा? प्लीज मुझे बोलो, समझा ना एकदम अच्छे से? बहुत अच्छी बात है, सही है। तो मैंने क्या किया दोस्तों, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का एडजस्टमेंट कर दिया, ठीक है। अभी आगे आगे क्या बोल रहे हैं वो, Anand get salary of 2500 per month, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अपन जो भी पार्टनरशिप में फाइनल अकाउंट्स बनाएंगे, अपन पार्टनरशिप में दोस्तों जो भी यहाँ पे अपन चीजें करेंगे, ठीक है, आप मुझे ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है।
तो आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, तो हम यहाँ पे जो भी फाइनल अकाउंट्स वगैरह बनाएंगे, या हम पूरे साल का बनाते हैं क्या सिर्फ और सिर्फ एक महीने का बनाते हैं? बोलो पूरे साल का, राइट। तो इसका मतलब दोस्तों हमारा यहाँ पे जो भी पार्टनर ने ड्रॉइंग किया 2500 पर मंथ, इसका मतलब दोस्तों हमारे पार्टनर ने पूरे साल भर में 2500 रुपए पर मंथ से पैसा निकाला होगा, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो ना, अगर 2500 रुपया पर मंथ मतलब एक साल का कितना, प्लीज मुझे बोलो, 2500 रुपया पर मंथ मतलब एक साल का कितना बोलो, 30,000, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, जब भी कोई भी पार्टनर को अगर हमारे बिजनेस में से अगर 2500 रुपया पर मंथ से 30,000 रुपीज अगर एज ए सैलरी करके जा रहा है, इसका मतलब जो भी पार्टनर को वो सैलरी का पैसा मिल रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वो सैलरी या इनकम होगा क्या एक्सपेंडिचर होगा? आप मुझे बोलो ना, वो पार्टनर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा बोलो, इनकम होगा। क्या होगा बोलो, इनकम होगा, सही है। और इनकम होगा मतलब दोस्तों पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में जाएगा, और किसका जाएगा बोलो, आनंद का है, तो आनंद किस में जाएगा, 30,000। कितना जाएगा बोलो, 30,000 जाएगा। समझा कि नहीं समझा बोलो, समझा कि नहीं समझा? एकदम इजी है, ठीक है। अभी ध्यान दो आगे, अभी ध्यान दो आगे, आगे क्या बोल रहे देखो, Bharat is entitled to commission 3% on the net sales, right. अभी देखो आपका सेल्स कितना है दोस्तों, आपका सेल है 5 लाख, सेल कितना है बोलो आपका 5 लाख से, सही है। और ये 5 लाख जो भी ना, इसके ऊपर दोस्तों हमारे भरत को 3% का कमीशन मिलेगा, राइट। तो 5 लाख का 3% निकालो जरा, तो मेरे हिसाब से दोस्तों 5 लाख का 3% आता है 15,000, राइट। इसका मतलब दोस्तों हमारे पार्टनरशिप फर्म को भरत नाम के पार्टनर को 15,000 रुपीज का कमीशन देना है, राइट। और कमीशन देना है मतलब दोस्तों पार्टनर का फायदा, पार्टनर का फायदा मतलब पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में लिखना है, सही है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ दोस्तों बाय कमीशन, क्या लिखता हूँ बोलो, बाय कमीशन, सही है। और कितना लिखूंगा बोलो जल्दी से, 15,000। क्या आपको यहां तक समझा क्या रे, इजी था कि टफ था बोलो? एकदम इजी चल रहा है, राइट। यहां तक समझा क्या आपको अच्छे से बोलो, यस और नो, है ना। पार्टनर को मिला 15,000, सही है। चलो अभी आगे क्या बोल रहे हो, the firm's profit is 60,000, right. अभी आप मुझे एक बात बोलो ना, जब भी हमारे पार्टनरशिप फर्म में दोस्तों प्रॉफिट होगा तो वो प्रॉफिट को अपन क्या करते हैं बोलो, पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। प्रॉफिट को अपन क्या करेंगे बोलो, पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सही है। और अभी आप मुझे एक बात बोलो, जब भी हमारे पार्टनरशिप का जो भी प्रॉफिट है, अगर वो प्रॉफिट को मैं मेरे पार्टनर को अगर डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं, इसके वजह से दोस्तों पार्टनर का फायदा होगा क्या नुकसान होगा बोलो, पार्टनर का फायदा होगा, सही है। और मैंने आपको क्या बोला कि जब भी अपन पार्टनर का प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वो प्रॉफिट को हमको ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है, सही है। तो 60,000 को दोस्तों आपको 2:3 में डिस्ट्रीब्यूट करना है। अभी आप बोलेंगे सर कैसे करने का, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को आता नहीं होगा, ठीक है। मैं आपको सिखा देता हूं, don't worry, ठीक है, मैं आपको सिखा दूंगा, don't worry.
देखो दोस्तों आपको कितना प्रॉफिट है, 60,000 है ना। अभी देखो 2:3 का टोटल कितना होता है बोलो, 5 होता है, सही है। तो डिवाइडेड बाय 5 करने का इंटू 2 करने का, तो ये आ जाएगा आपका आनंद का, और 60,000 डिवाइडेड बाय 5 इंटू 3 करेंगे तो आपका आ जाएगा दोस्तों वो किसका बोलो, भरत का, सही है। तो अभी जल्दी से आप मुझे बोलो, देखो मुझे मैथ्स आता नहीं, जल्दी जल्दी मुझे बोलो, ठीक है। मुझे तो थोड़ा बहुत अकाउंट्स आ जाता है आपकी दुआ से, ठीक है, मुझे तो बाकी का कुछ आता नहीं बाबा, तो आप मुझे जल्दी जल्दी बोलो, चलो फटाफट मुझे बोलो कितना आएगा रे दोस्तों, ये आएगा 24,000 एंड 36,000, राइट। और इसमें क्या होगा बोलो, प्रॉफिट, पार्टनर का फायदा है, पार्टनर का फायदा मतलब पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में डालेंगे, तो यहाँ पे मैं डालूंगा बाय प्रॉफिट, बाय क्या बोलो, प्रॉफिट। कितना आएगा बोलो जल्दी से, यहाँ पे जाएगा 24,000 और यहाँ पे जाएगा 36,000, राइट। और ये होने के बाद दोस्तों मुझे क्या करना है, मेरे पार्टनर कैपिटल अकाउंट को क्लोज करना है। क्या करना है बोलो, पार्टनर कैपिटल अकाउंट को क्लोज करना है, सही है। अभी ध्यान दो जल्दी से मैं क्या बोल रहा हूँ, तो आप मुझे जल्दी से बोलो दोस्तों, पार्टनर का जो भी भरत का है ना, भरत का कितना टोटल आ रहा है, चलो मुझे बोलो, जो बोलेगा उसको शाबाशी मिलेगा, सही है। चलो जल्दी जल्दी बोलो मुझे कितना आ रहा है, देखो जल्दी से टोटल दोस्तों। यस, भरत का टोटल कितना आ रहा है देखो, मेरा 84, कुछ गलत जा रहा हूँ क्या मैं, कुछ गलत जा रहा हूँ क्या, शायद गलत जा रहा हूँ, ठीक है। एक मिनट रुका, मैं इसका टोटल वापस करता हूँ, शायद मेरे से कुछ गलती हो गई, ठीक है। चलो मुझे इसका टोटल बोलो जल्दी से, मुझे इसका टोटल बोलो जल्दी से, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है बोलो जल्दी से दोस्तों, टोटल बोलो जल्दी से। 84,000 आ रहा है ना, एकदम सही है, ठीक है। और 84,000 में से जो भी डेबिट का टोटल है उसको माइनस कर दूंगा, तो यहाँ पे मेरा जो भी बचेगा ना दोस्तों, कितना बच रहा है देखो जरा, यहाँ पे कितना बच रहा है देखो जरा, 84,000 माइनस डेबिट में देखो क्या क्या है, 600 माइनस 10,000, राइट। तो मेरा यहाँ पे बचेगा दोस्तों 2 बैलेंस कैरी डाउन से, ये मेरा बच रहा है 73,400, सही है। देखो हमें अभी हमेशा रखना, ठीक है, क्या रखेंगे बोलो। देखो आप मुझे एक बात बोलो, ये जो भी क्वेश्चन था यहाँ पे भरत का क्रेडिट साइड बढ़ा था कि डेबिट साइड बढ़ा था बोलो, प्लीज मुझे बोलो। ये जो भी क्वेश्चन था दोस्तों, यहाँ पे भरत का क्रेडिट साइड बढ़ा था कि डेबिट साइड बढ़ा था बोलो, क्रेडिट साइड बढ़ा था, सही है। तो एक बात हमेशा ध्यान रखना और लिख के लेना चाहिए, तो जब भी दोस्तों हमारे पार्टनर के कैपिटल अकाउंट, हमारे पार्टनर के कैपिटल अकाउंट का अगर क्रेडिट साइड अगर बड़ा होगा तो इसका मतलब दोस्तों हमारा ये क्रेडिट बैलेंस है। कौन सा बैलेंस है बोलो, क्रेडिट बैलेंस है, सही है। और जब क्रेडिट बैलेंस जो भी रहता है दोस्तों, इसको हम डालते हैं हमारे बैलेंस शीट के लायबिलिटी के साइड में। कहां पे डालेंगे बोलो, बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में डालेंगे, सही है। और जब भी दोस्तों हमारे पार्टनर कैपिटल का, प्लीज ध्यान देना, जब भी हमारे पार्टनर कैपिटल का अगर डेबिट साइड बड़ा होगा, अगर कौन सा बोलो, डेबिट साइड अगर बड़ा होगा, तो डेबिट साइड बड़ा है मतलब हमारे पार्टनर कैपिटल का डेबिट बैलेंस है, और डेबिट बैलेंस मतलब हम डालेंगे बैलेंस शीट के एसेट साइड में, सही है। तो जनरली अपन क्या करेंगे बोलो, बैलेंस शीट के लायबिलिटी में ही डालते हैं क्योंकि हमारा क्रेडिट बैलेंस होता है, सही है। चलो वैसे ही आप मुझे एक काम करो, आनंद का बोलो जल्दी से, आनंद का बोलो जल्दी दोस्तों, आनंद का कितना आ रहा है? तो आनंद का आ रहा है दोस्तों यहाँ पे टोटल मेरा आया 1,20,000, राइट। इसमें से डेबिट वाला माइनस कर दो, कितना जाएगा माइनस करके मेरा आएगा दोस्तों यहाँ पे 1,07,280, राइट। तो ये मेरा आ जाएगा दोस्तों आनंद का क्लोजिंग बैलेंस। समझा के नहीं समझा बोलो, समझा के नहीं? यस और नो, कितना इजी था, राइट। तो ये हो गया दोस्तों आपका partners capital account under fluctuating method. कौन सा मेथड बोलो? Fluctuating method. कौन सा मेथड बोलो? फ्लक्चुएटिंग मेथड, सही है। तो प्लीज आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लो फास्ट, एक सेकंड में स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। फिर मैं आपको क्या करूंगा, फिक्स्ड कैपिटल मेथड से भी सॉल्व करके बताऊंगा, जिसके वजह से आपको फिक्स्ड कैपिटल मेथड में हम पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट कैसे बनाते वो समझेगा, और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनाते ये भी आपको समझेगा। हुआ कि नहीं हुआ बोलो, ठीक है। I hope आपका स्क्रीनशॉट हुआ रहेगा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अभी मैं जा रहा हूं दोस्तों दूसरे मेथड पे, जिसका नाम है दोस्तों मेरा फिक्स्ड कैपिटल मेथड। कौन सा मेथड है बोलो? फिक्स्ड कैपिटल मेथड, सही है। अभी आप मुझे जल्दी से एक बात बोलो दोस्तों कि जब भी मुझे फिक्स्ड कैपिटल मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है वो टाइम पे मैं कितने अकाउंट बनाता हूं रे? तो मैं दो अकाउंट बनाऊंगा, राइट। सबसे पहले मैं बनाता हूं दोस्तों यहाँ पे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। सबसे पहले क्या बनाऊंगा बोलो? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में बना दूंगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाता हूं। दूसरा कौन सा बनाता हूं बोले दोस्तों? दूसरा मैं यहाँ पे बनाऊंगा पार्टनर्स करंट अकाउंट। दूसरा कौन सा बनाऊंगा बोलो? Partners current account. एक 5 मिनट का बचा है बस, ठीक है, 5 मिनट का लेक्चर बचा है, सही है। पार्टनर्स करंट अकाउंट में यहाँ पे बना दूंगा, सही है। अभी देखो दोस्तों जो भी फॉर्मेट है ना, फॉर्मेट तो सेम होता है। फॉर्मेट क्या होता है बोले? एकदम सेम होता है, 100% सेम होता है फॉर्मेट, ठीक है। भले आप कैपिटल बनाओ या करंट बनाओ, फॉर्मेट तो सेम होगा, सही है। अभी ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं। देखो दोस्तों मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बना रहा हूं, राइट। यहाँ पे मैं लिखूंगा पर्टिकुलर्स। अरे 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 क्या हो रहा है ये, एक मिनट रुको जरा, मेरा स्क्रीन हैंग हो गया, ठीक है। चलो ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पे मैं लिखूंगा पर्टिकुलर्स, यहाँ पे मैं लिखूंगा आनंद भरत, है ना। और यहाँ पे भी वैसे आएगा, क्या आएगा बोलो? पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, सही है। और वैसे ही दोस्तों पार्टनर्स करंट अकाउंट में भी मैं सेम चीजें बनाऊंगा। क्या बनाऊंगा बोलो? पर्टिकुलर्स आनंद और भरत। यहाँ पे भी मैं सेम बनाऊंगा, क्या बनाऊंगा बोलो? यहाँ पे पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, यहाँ पे भी आएगा पर्टिकुलर्स आनंद और भरत, सही है। अभी ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना, एकदम अच्छे से, ठीक है, एकदम अच्छे से। यहाँ पे आपको क्या करना है बोलो? डीआर लिखना है, यहाँ पे आपको सीआर लिखना है। अभी मुझे पता है गंदा फॉर्मेट बन गया है, लेकिन प्लीज आप आज के दिन एडजस्ट कर लेना। कल से ना मैं पूरा ड्रॉ करके लाऊंगा आपके लिए, ठीक है। कल से मैं पूरे तैयारी में आऊंगा, सही है ना। चलो ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, एकदम ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, सही है, एकदम ध्यान दो, ठीक है। अभी देखो दोस्तों जब भी मैं पार्टनर कैपिटल अकाउंट कर रहा हूं और मुझे कौन से मेथड से करना है बोलो, फिक्स्ड कैपिटल मेथड, सही है। अभी देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अच्छे से ध्यान दो। सबसे पहले क्या लिखा है दोस्तों उन्होंने यहाँ पे ओपनिंग कैपिटल का बैलेंस दिया है, सही है। तो मैं क्या करूंगा, पार्टनर का ओपनिंग कैपिटल का बैलेंस हमेशा पार्टनर कैपिटल अकाउंट में ही जाता है, सही है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे लिखूंगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, और कहां पे लिखूंगा बोलो, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में, कितना, 60,000 और 30,000। बाद में लिखना, आप भी ध्यान देना, मैं आपको स्क्रीनशॉट के लिए टाइम दे दूंगा, ठीक है, बाद में लिखना, आप भी ध्यान देना, ठीक है। ये मैंने कर दिया, सही है। मैंने क्या किया बोलो, यहाँ पे पार्टनर का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस मैंने यहाँ पे लिख दिया, सही है। अभी आगे क्या बोल रहा है देखो जरा वो जल्दी से, आपके पार्टनर ने ड्रॉइंग किया, सही है। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, ये क्वेश्चन में आपको सिर्फ ड्राइंग किया ऐसे बोला है, क्या बोला है बोले जैसे आपको सिर्फ यहाँ पे ड्राइंग किया है ऐसे बोला है, सही है। लेकिन आपको यहाँ पे ड्राइंग कहां से किया ये बोला है क्या रे, बोले जल्दी से, यहाँ पे सिर्फ ड्राइंग हुआ इतना ही बोले, ड्राइंग कहां से हुआ ये बोला है क्या बोलो, नहीं बोला है। तो जब भी दोस्तों आपको क्वेश्चन में सिर्फ ड्राइंग्स बोला होगा, इसका मतलब है आपका ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट होगा, और ड्राइंग्स अगेंस्ट प्रॉफिट आपका हमेशा करंट अकाउंट में जाता है, सही है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे लिखता हूं टू ड्राइंग्स, कहां पे लिखूंगा बोलो, पार्टनर के करंट अकाउंट में लिखूंगा, राइट। और आनंद का कितना ड्राइंग था बोलो, 12,000, और भरत का कितना था बोलो, 10,000, सही है। इसके आगे क्या था देखो जरा जल्दी से, यहाँ पे फटाफट देखो आगे क्या बोल रहा है वो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं वो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोल रहे हैं, सही है। अभी हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो कैलकुलेट किया था, राइट, कितना आया था बोलो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारे आनंद का आया था दोस्तों 6,000 और भरत का आया था 3,000, राइट। अभी आप मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अभी आप मुझे एक बात बोलो, सही है, जब भी मैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में बात करता हूँ, राइट, तो उसके वजह से दोस्तों पार्टनर का फायदा होता है कि नुकसान होता है बोलो, पार्टनर का फायदा होता है, राइट। और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है दोस्तों, जब भी मैं फिक्स्ड कैपिटल मेथड से करूंगा तो वो जाएगा दोस्तों मेरे पार्टनर के करंट अकाउंट के क्रेडिट में। कहां पे जाएगा बोलो, करंट अकाउंट के क्रेडिट में जाएगा। पार्टनर का फायदा मतलब क्रेडिट साइड, पार्टनर का नुकसान मतलब डेबिट साइड, सही है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, यहाँ पे भी लिखूंगा बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, क्या लिखूंगा बोलो, बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कितना बोलो, 6,000 और 3,000, कितना बोलो, 6,000 और 3,000। समझा कि नहीं समझा, 6,000 और 3,000, इतना समझा, चलो बहुत अच्छा है। आगे देखो, आगे क्या बोल रहा है वो, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, राइट। अभी अपन ने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग तो कैलकुलेट किया था, सही है। अभी आप मुझे बोलो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग मतलब पार्टनर का फायदा क्या नुकसान रे, पार्टनर का नुकसान, पार्टनर का नुकसान मतलब क्या बोलो, डेबिट साइड, सही है। मैं वापस बोल रहा हूं, अपन कौन से मेथड से कर रहे हैं, अपन फिक्स्ड कैपिटल मेथड से कर रहे हैं। फिक्स्ड कैपिटल मेथड में पार्टनर का कैपिटल हमेशा क्या रहेगा बोलो, कांस्टेंट रहेगा। सिर्फ फिक्स्ड कैपिटल मेथड में पार्टनर कैपिटल में हम कितनी चीजें डालते हैं, चार, opening balance, closing balance, additional capital, drawing against capital. और अगर ये चार चीजें छोड़ के जो भी चीजें रहेंगी वो हम पार्टनर के करंट अकाउंट में डालेंगे, मैंने आपको सिखाया था ये, राइट। तो इसलिए दोस्तों इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की वजह से क्या होगा बोलो, पार्टनर का नुकसान होगा, और पार्टनर का नुकसान मतलब दोस्तों मैं डालूंगा पार्टनर कैपिटल अकाउंट के डेबिट में, मतलब मैं डालूंगा दोस्तों यहाँ पे 720 और 600। ये कहां से आया तो हमने निकाला था पीछे, राइट। ओके, अभी ध्यान देना आगे, आगे क्या बोल रहे हैं देखो, यस, पार्टनर को क्या मिल रहा है देखो, आनंद को क्या मिल रहा है यहाँ पे, सैलरी मिल रहा है, है ना। तो आनंद को कितनी सैलरी देने की थी बोलो हमको जल्दी से, 30,000 देने की थी। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ दोस्तों बाय सैलरी, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ बोले जल्दी से, यहाँ पे लिखता हूँ मैं बाय सैलरी। आनंद को मिलेगी ना, तो आनंद को कितनी मिलेगी, 30,000 मिलेगी, राइट। और इसके आगे क्या था बोलो, भरत को कमीशन देना था, तो भरत को कितना कमीशन देना था बोलो हमको, 15,000 कमीशन देना था। कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं? कुछ नहीं, एकदम इजी है, ठीक है। जो भी पार्टनर को देना है उसको क्रेडिट करो, जो भी पार्टनर से लेना है उसको डेबिट करो, सही है। आगे प्रॉफिट था, कितना था बोलो प्रॉफिट हमारा, जो भी अपना आनंद का प्रॉफिट आया था वो कितना आया था बोलो, बाय P&L कितना आया था आनंद का, 24,000 और 36,000। इतना इजी है, सही है। और अभी क्या करना है दोस्तों, हमको पहले करंट अकाउंट को क्लोज करना है। करंट अकाउंट को क्लोज करने के बाद जो भी हमारा बैलेंस आएगा उसको हम लिखेंगे टू बैलेंस कैरी डाउन। क्या करेंगे बोलो, टू बैलेंस कैरी डाउन करेंगे, सही है। अभी आप एक बात बोलो, भरत के क्रेडिट का टोटल बोले जल्दी से मुझे, भरत के क्रेडिट का टोटल बोले जल्दी से फटाफट। आपको आ रहा है मुझे पता है, टेंशन मत लो, आपको हर एक चीज आ रही है, ठीक है। आप अगर ध्यान देंगे तो आपको हर एक चीज समझ जाएगी, राइट। तो 54,000 में से दोस्तों प्लीज 10,600 माइनस करो तो आपका ये आ जाएगा दोस्तों करंट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस, समझा। तो इसको मैं बोलूंगा टू बैलेंस कैरी डाउन। क्या बोलूंगा बोलो, टू बैलेंस कैरी डाउन बोलूंगा, सही है। कितना आ रहा है देखो जरा, अरे यार क्या हुआ, हाँ यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ टू बैलेंस कैरी डाउन, कितना है बोलो जल्दी से, 43,400, सही है। और वैसे ही आनंद का टोटल करो जल्दी से दोस्तों, आनंद का टोटल करो फटाफट, एकदम फास्ट फास्ट करो। चलो आनंद का आ रहा है दोस्तों यहाँ पे 60,000, राइट। और 60,000 में से मुझे डेबिट का माइनस करना है, तो कितना करूंगा मैं यहाँ पे माइनस 12,720, तो ये कितना आएगा मेरा 47,280। समझा क्या रहे, ये आपका किसका बैलेंस है बोलो, करंट अकाउंट का बैलेंस है, सही है। अभी क्या करो आप, कैपिटल अकाउंट को भी क्लोज कर दो पार्टनर के, तो यहाँ पे मैं क्लोज कर रहा हूँ 30,000 और यहाँ पे 60,000, यही टोटल मैं क्या करूंगा बोलो डेबिट में लिख दूंगा। यहाँ पे लिखूंगा मैं 60,000, यहाँ पे लिखूंगा मैं 30,000, राइट। और यहाँ पे मैं करूंगा टू बैलेंस कैरी डाउन, कितना आएगा बोलो, यहाँ पे जाएगा मेरा 60,000, यहाँ पे जाएगा मेरा 40,000, राइट। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों मैंने आपको क्या बोला कि अपन फिक्स्ड कैपिटल मेथड में क्या करते हैं, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट भी बनाते हैं और पार्टनर का करंट अकाउंट भी बनाते हैं। लेकिन हमेशा रखना दोस्तों, पार्टनर का जो भी कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है और पार्टनर का जो भी करंट अकाउंट का बैलेंस है, अगर ये दोनों का अगर अपन ऐड कर देंगे ना दोस्तों, तो हमको फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड का कैपिटल का क्लोजिंग बैलेंस मिलेगा, सही है। तो अभी आप देखो दोस्तों, ए के पार्टनर कैपिटल का और ए के पार्टनर करंट का टोटल लो, ठीक है। अभी देखो पार्टनर का कैपिटल का बैलेंस कितना था 60,000 और करंट का कितना था देखो 47,280, राइट। तो दोनों का मेरा ए का बैलेंस आ रहा है दोस्तों यहाँ पे 1,07,280, राइट। और बी का देखो कितना आ रहा है, बी का आ रहा है दोस्तों यहाँ पे 83,000, सॉरी कितना आ रहा है यहाँ पे देखो जल्दी से बी का जरा, बी का आ रहा है दोस्तों यहाँ पे मुझे बी का कितना आ रहा है देखो 73,400, कितना आ रहा है देखो 73,400, राइट। और अगर आप ऑब्जर्व करेंगे दोस्तों तो ये जो भी बैलेंसेस है ना, ये आपके फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड के क्लोजिंग बैलेंसेस है। क्या बोला आपके जल्दी से, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड के क्लोजिंग बैलेंसेस है। देखो ना जल्दी से यहाँ पे देखो, देखो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे देखो ये जो भी 1,07,280 था यही आएगा, देखो यहाँ पे यही आएगा, देखो यहाँ पे देखो 73,400 जो भी है यही आएगा, देखो वही आया, समझा क्या। तो इतना याद रखना दोस्तों, मैंने क्या बोला कि कुछ नहीं रहता यार, एकदम इजी, एकदम इजी, राइट। आपको जो भी पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाना है ना, तो वो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट आपको दो मेथड से, फिक्स मेथड से और फ्लक्चुएटिंग से। फिक्स में दो अकाउंट बनाएंगे, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। और पार्टनर का फिक्स कैपिटल मेथड होगा तो उसमें हमको पार्टनर का कैपिटल अकाउंट हमेशा कांस्टेंट रखना पड़ेगा। मतलब हम इसलिए क्या करेंगे बोलो, एडजस्टमेंट के लिए करंट अकाउंट ओपन करेंगे और हम करंट अकाउंट में सभी चीजें डालेंगे एक्सेप्ट फोर थिंग। कौन सी कौन सी चार चीजें डालते बोलो, पार्टनर के कैपिटल को ओपनिंग बैलेंस है पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाएगा, क्लोजिंग बैलेंस जाएगा, एडिशनल कैपिटल भी पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाएगा और ड्राइंग्स अगेंस्ट कैपिटल भी हमारा पार्टनर के कैपिटल में जाएगा। बाकी सब चीजें जो भी दोस्तों वो करंट अकाउंट में जाएगी। लेकिन अगर आपको फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड पूछा होगा तो जितनी भी चीजें मैंने करंट में डाली है वो सब चीजों को उठा के आपको कैपिटल में डालना पड़ेगा। और लास्टली याद रखना दोस्तों, जब भी पार्टनर को कोई भी पैसा मिलने वाला रहेगा वो केस में पार्टनर का फायदा होगा, और जब भी दोस्तों पार्टनर के पास से कुछ पैसे लेने होंगे तो पार्टनर का नुकसान होगा। पार्टनर का फायदा मतलब पार्टनर के कैपिटल के क्रेडिट में या पार्टनर के करंट के क्रेडिट में, और जब भी पार्टनर का नुकसान मतलब पार्टनर के कैपिटल के डेबिट में या पार्टनर के करंट के डेबिट में। कॉन्सेप्ट समझा? सिर्फ इतना याद रखना। क्या याद रखेंगे बोलो, अगर हमको एग्जाम में पार्टनर कैपिटल अकाउंट को कौन से मेथड से सॉल्व करना है, अगर इसके बारे में अगर हमको कोई भी जानकारी नहीं दी होगी दोस्तों, तो वो केस में दोस्तों हम सॉल्व करेंगे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड से। और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में मैं सिर्फ एक ही अकाउंट बनाऊंगा जिसका नाम रहेगा दोस्तों मेरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। समझा? इतना आपको समझा क्या बोलो? तो आज का आपको डिस्कशन कैसे लगा बोलो? आज हमने क्या पढ़ा सुबह से? तो सबसे पहले दोस्तों अपन ने जब भी नई कहानी शुरू की थी आपके partnership final accounts की, तो वो केस में सबसे पहले दोस्तों मैंने आपको सिखाया पार्टनरशिप या बिजनेस मतलब क्या होता है और पार्टनरशिप के बिजनेस में क्या जरूरत है। इसके बाद हमने देखा दोस्तों कि पार्टनरशिप का जो भी एग्रीमेंट या डीड होता है वो ओरल हो सकता है, रिटर्न हो सकता है। महाराष्ट्र में रिटर्न एग्रीमेंट करना पड़ता है क्योंकि partnership deed है, पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन है कंपलसरी है। फिर मैंने आपको क्या बोला, partnership deed के कंटेंट बोले, उसमें बहुत सारी चीजें हमने पढ़ी, जैसे हमारे फर्म का नेम, एड्रेस वगैरह, पार्टनर कौन कौन है वो, पार्टनर का राइट ड्यूटीज वगैरह क्या है, ये हर एक चीजें हमने पढ़ी, राइट। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, What are the provisions for Indian Partnership Act 1932, है ना। और वो प्रोविजंस कब एप्लीकेबल होंगे बोलो? वो हमको तब एप्लीकेबल होंगे जब हमारे partnership deed नहीं होगा या जब हमारी partnership deed है लेकिन उसमें वो क्लॉजेस नहीं होंगे। उसमें हमने क्या पढ़ा, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा हमेशा इक्वल होगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, इंडियन पार्टनरशिप प्रोविजन एक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, मैं पार्टनरशिप एक्ट प्रोविजन की बात कर रहा हूँ, सही है। तो पहले क्या पढ़ा, हमारा प्रॉफिट कैसे होगा, इक्वल होगा। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग देना है क्या, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेना है क्या, नहीं लेना। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है क्या, नहीं देना है ना। इंटरेस्ट ऑन लोन कितना, 6% पर एनम। सैलरी कमीशन देना है क्या, नहीं देना है। ये सब चीजें एप्लीकेबल नहीं होंगी जब आपका partnership deed प्रेजेंट रहेगा और partnership deed में आपका स्पेसिफिक प्रोविजन दिया रहेगा। कॉन्सेप्ट समझा। और उसके बाद दोस्तों हमने पार्टनर के कैपिटल अकाउंट के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ाई किया, सही है। अभी ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों आज आपको क्या करना है समझ लेना। आज आपको एक छोटा सा मैं चीज होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। आज आपको एक छोटा सा मैं होमवर्क दे रहा हूँ, राइट। और वो होमवर्क है दोस्तों आपका इलस्ट्रेशन नंबर 2। अपने नोट्स जो भी है दोस्तों, अपने नोट्स से आपकी जिंदगी बदल देंगे, सही है। अपने नोट्स में जो भी इंपॉर्टेंट चीज, मैं आपको वही चीजें पढ़ा रहा हूँ जो आपको बोर्ड के एग्जाम में आ सकती है। समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? I hope आपको समझता होगा, राइट। तो जो भी आपका इलस्ट्रेशन नंबर 2 है दोस्तों, ये आपका होमवर्क है, आप प्लीज इसको ट्राई करो। मैं आपको प्रॉमिस करता हूं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको 10,000% सॉल्व करते आ जाएगा, 10,000% आपको आ जाएगा, सही है। तो इलस्ट्रेशन नंबर 2 आपका होमवर्क है, राइट। और मैं आपको बोलना चाहता हूं दोस्तों कि ये हमारे मैराथन बैच का एक पार्ट था, सही है। हम रोज एप्लीकेशन के ऊपर लेते हैं, लेकिन आज हमारा फर्स्ट डे था और एप्लीकेशन में प्रॉब्लम था, इसलिए हमने यूट्यूब पे लिया, राइट। अगर आप लोगों में से अगर कोई न्यू स्टूडेंट्स अगर देख रहे हो और अगर आपको ये लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं दोस्तों, तो आप हमारी मैराथन बैच को ज्वाइन कर सकते हो। सिर्फ 2000 रुपीज फीस है। अभी तक एक ही चैप्टर अपलोड हुआ है, एनपीयू हमारा कंप्लीट हुआ है और उसके सभी रिकॉर्डिंग्स आपको मिल जाएंगे। फायदा ये होगा आपका 40 दिन में पूरा अकाउंट्स एकदम तोड़ तरीके से कंप्लीट होगा, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, पिछले साल के बोर्ड पेपर सॉल्व हो जाएंगे, आपका अकाउंट्स का पहले से आखिरी तक पूरा पढ़े होगा और वो लेक्चर्स का रिकॉर्डिंग आप कितनी भी बार देख सकते हो और आपको पता ही चल गया कि मैं कैसे पढ़ाता हूँ, राइट। I hope आपको अच्छे से समझता होगा मैं कैसे पढ़ रहा हूँ, आपको मजा आता होगा, सही है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको लगे तो आप प्लीज ये वीडियो को आपके मैक्सिमम फ्रेंड्स तक शेयर करना, है ना, और मुझे कमेंट में पक्का बताना आपको वीडियो कैसे लगा, सही है। और अगर आपको एडमिशन लेना होगा तो डिस्क्रिप्शन में हमने हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको दे दिए, सही है। चलो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। कल का लेक्चर है अपने एप्लीकेशन पे ही होगा, यूट्यूब पे नहीं होगा, ठीक है। बाय बाय दोस्तों, टाटा, मिलते हैं कल शाम 6 बजे। अरे नहीं, सुनो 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 सुनो, कल सैटरडे है ना, तो कल लेक्चर नहीं होगा, सैटरडे संडे लेक्चर नहीं होगा, कल आपका डाउट सेशन होगा, सही है। सैटरडे संडे आपका डाउट सेशन होगा, अपनी क्लासेस सिर्फ मंडे टू फ्राइडे चलेगी, राइट। सैटरडे संडे आपको छुट्टी होगी और जिस दिन आपको छुट्टी होगी गाइस, आपको उस दिन जो भी चीजें मैंने आपको पढ़ाई है वो चीजें आपको रिवाइज करनी पड़ेगी, वो चीजें आपको क्या करनी बोलो, रिवाइज करनी पड़ेगी, समझा। चलो बाय बाय दोस्तों, टाटा, गुड नाइट, है ना। अच्छे से रहो, मस्त पढ़ाई करो, ठीक है। अकाउंट्स को पढ़ना नहीं, फोड़ना है। और ऐसी बहुत सारे बाकी के जो भी इकोनॉमिक्स, SP, OCM, इसके भी हम कोर्सेज बहुत जल्दी आपके लिए लेके आएंगे। उसको भी हम 25 दिन में, सिर्फ 25 डेज में हम आपका पूरा इकोनॉमिक्स, पूरा OCM, पूरा SPM complete कर देंगे। उसका एडमिशन ओपन है, अगर आपको लेने हैं तो आप ले सकते हो, ठीक है। बाय बाय दोस्तों, टाटा।